Hello friends, welcome to our YouTube channel study our line. तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपका Bihar droga जो Gyan Bindu जीएस एकेडमी का प्रीवियस ईयर का बुक था, उससे आपका प्रैक्टिस सेट चल रहा था। टोटल अठारह प्रैक्टिस सेट आपका था, जिसमें से कि आपको जो है तेरह प्रैक्टिस सेट करवा दिया गया था। आज हम सेट नंबर चौदह देखने वाले हैं और सात चौदह नंबर सेट में आप देखेंगे कि जो पच्चीस आठ दो हज़ार उन्नीस को एग्ज़ाम हुआ था Bihar droga का, उससे संबंधित आज प्रश्न को आप लोग देखने वाले हैं। साथ में हम आपको एक छोटा सा बात बता दें कि Gyan bindu का एक तो चौबीस मार्च को ऑफलाइन कोर्स ऑफलाइन दरोगा का सेट स्टार्ट हुआ है और एक सत्ताईस मार्च, that means कि सत्ताईस मार्च आज ही है ना, हाँ आज से स्टार्ट हुआ है Gyan bindu का ऑनलाइन ऑनलाइन प्रैक्टिस सेट, जो कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों का सेट आपको समान देखने को मिलेगा, बिल्कुल समान ही है सब कुछ। तो उसका प्रैक्टिस सेट कल आपका एक अपलोड हुआ था ऑफलाइन वाला, और अब अब जो नेक्स्ट सेट आएगा इसका सेट टू, वो कल कल तक आ जाएगा, क्योंकि एक दिन आपको डिले करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलिए उसे भी रेगुलर रखेंगे, इसे भी साथ में रखेंगे। और प्लेटफॉर्म का जो आपका प्रीवियस ईयर चल रहा था उसके लिए भी बहुत सारा कमेंट आ रहा था, तो उसे भी हम रेगुलर रखेंगे, टेंशन नहीं लीजिए। थोड़ा सा अभी शेड्यूल उल्टा पुल्टा है इसीलिए दिक्कत हो जा रहा है, बट उसे भी रेगुलर रखेंगे, ठीक है। चलिए पहले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है आपका कि किस मुगल शासक ने शाहू को मुक्त किया था? तो साहू को मुक्त करने वाला जो मुगल शासक था वो मुअज्जम था। कौन था? मुअज्जम, जिसको बहादुर शाह के नाम से भी जानते हैं, ने साहू को मुक्त किया था। बहादुर शाह प्रथम, जिसको मुअज्जम बोलते हैं, ये सत्रह सौ सात से लेकर सत्रह सौ बारह ईस्वी तक इसका कार्य शासन था, सत्रह सौ सात से सत्रह सौ बारह तक। बहादुर शाह का पूर्व नाम मुअज्जम था। बहादुर शाह को शाह ए बेखबर, बहादुर शाह को शाह ए बेखबर, शाह ए बेखबर के उपनाम से पुकारा जाता है। मुगल कालीन इतिहास में सैयद बंधु हुसैन अली खां, सैयद बंधु हुसैन अली खां और अब्दुल्ला खां को शासक निर्माता के रूप में जाना जाता है। बहादुर शाह ने सिख के दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह के साथ मेल मिलाप के संबंध स्थापित किए एवं उन्हें संतुष्ट करने के लिए गुरु के सम्मान में उच्च मनसब प्रदान किया उच्च मनसब प्रदान किया। सिख नेता बहादुर शाह के विरुद्ध युद्ध करते हुए एक सैन्य अभियान के दौरान फरवरी सत्रह सौ बारह ईस्वी में बहादुर शाह प्रथम की क्या हो गई? मृत्यु हो गई। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। जहांदार शाह सत्रह सौ बारह से लेकर सत्रह सौ तेरह ईस्वी तक। जहांदार शाह ने अपने लगभग एक वर्ष के कार्यकाल सात सौ बारह से तेरह ईस्वी में हिंदू और मराठा राजाओं से मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखा। उसने आमेर के राजा जय सिंह को मिर्जा राजा सवाई जय सिंह की पदवी दी और मालवा का सूबेदार बनाया, ठीक है। जहांदार शाह ने मराठा से संबंध बनाए रखने के लिए समकालिक साहू जी को कुछ शर्तों पर दक्कन के चौथ व सरदेशमुखी वसूलने का अधिकार दे दिया। जहांदार शाह के समय जजिया कर पर रोक लगा दिया गया और जहांदार शाह ने वित्तीय व्यवस्था में सुधार के लिए राजस्व वसूली का कार्य ठेके पर देने की नई व्यवस्था को प्रोत्साहन दिया, जिसे इजारी व्यवस्था कहते हैं, इजारी व्यवस्था।
जहादर शाह को लंपट मूर्ख भी कहा जाता है, लंपट मूर्ख। सत्रह सौ तेरह ईस्वी में जहांदर शाह के भतीजे फर्रुख सियार ने सैयद बंधुओं के सहयोग से बादशाह को सिंहासन से अपदस्थ कर हत्या करवा दिया। उसके बाद फर्रुख सियार का कार्यकाल रहता है सत्रह सौ तेरह से सत्रह सौ उन्नीस तक। फर्रुख सियार फर्रुख सियार जो था इसके शासनकाल में सैयद बंधु अब्दुल्ला खां वजीर तथा हुसैन अली मीर बख्शी के पद पर नियुक्त हुए। सैयद बंधु ने जजिया कर पूर्णतः समाप्त कर दिया और तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति का आदेश भी दे दिया। सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में फर्रुख सियार ने एक फरमान के जरिए अंग्रेजों को व्यापारिक छूट प्रदान की और इसे कंपनी का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, कंपनी का मैग्ना कार्टा। फर्रुख सियार के शासनकाल में ही सिख नेता बहादुर शाह को मृत्युदंड दे दिया गया। फर्रुख सियार जो कि फर्रुख सियार को घृणित कायर भी कहा जाता है, घृणित कायर फर्रुख सियार को कहा जाता है। सैयद बंधु ने बालाजी विश्वनाथ मारवाड़ के अजीत सिंह के सहयोग से जून सत्रह सौ उन्नीस ईस्वी में फर्रुख सियार को सिंहासन से अपदस्थ कर हत्या करवा दी। किसने? सैयद बंधु ने बालाजी विश्वनाथ मारवाड़ के अजीत सिंह के सहयोग से जून सत्रह सौ उन्नीस में फर्रुख सियार को सिंहासन से अपदस्थ करके उसे मरवा दिया। फिर आता है मोहम्मद शाह, जिसका कार्यकाल सत्रह सौ उन्नीस से सत्रह सौ अड़तालीस तक रहता है। किसका? मोहम्मद शाह का। मोहम्मद शाह शासनकाल में मुगल साम्राज्य का पतन सर्वाधिक तेजी से हुआ। उसके शासनकाल में अनेक स्वतंत्र राज्यों का उदय हुआ, जिसमें एक मुर्शिद का मुर्शिद कुली खां के नेतृत्व में बंगाल, सादत खां ने अवध, निजाम उल मुल्क चिनकलीज खां निजाम उल मुल्क उर्फ चिनकलीज खां ने हैदराबाद, चूड़ामन और बदन सिंह ने भरतपुर को अपने स्वतंत्र सत्ता की स्थापना करता है। मोहम्मद शाह के शासनकाल में ही नादिर शाह का भारत पर सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी में आक्रमण होता है। नादिर शाह को ईरान का नेपोलियन के नाम से जाना जाता है। मोहम्मद शाह को अधिक समय हरम में बिताने तथा उसके औषंत और विलासी आचरण के कारण रंगीला कहा जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, हिस्टोरिका। हिस्टोरिका नामक प्रसिद्ध रचना किसकी है? तो हिस्टोरिका नामक जो प्रसिद्ध रचना है ये किसकी हो जाएगी? तो ये आपका हीरोडोटस का हो जाएगा, हीरोडोटस की ये रचना है। टॉलमी की बात करें तो भारत का भूगोल, नेचुरल हिस्ट्री जो है वो प्लिनी का है और कंग्यूर और तंगूर ये जो है तारानाथ का है। भारत में पहला एम्स कहाँ खुला था? तो भारत में पहला एम्स जो है वो नई दिल्ली में खुला था उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। कब? उन्नीस सौ छप्पन में। दूसरा खुला था दरभंगा में, जबकि पहला पटना में स्थापित है दो जनवरी दो हज़ार चार को। बिहार में अगर पूछे कि पहला तो दिल पटना में, बिहार में पहला पटना में स्थापित किया गया था दो हज़ार चार में, दो जनवरी दो हज़ार चार को। और अभी आपका दूसरा एम्स खुला है दरभंगा में। वर्तमान में बाईस एम्स बनाने का लक्ष्य है।
किसने बंगाल की राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित किया? तो वो था आपका मीर कसीम। मीर कसीम ने बंगाल की राजधानी को मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित किया। क्लाइव के हाथों की कठपुतली नवाब मीर जाफर को अंग्रेजों ने सत्रह सौ साठ ईस्वी में हटाकर उसके दामाद मीर कसीम को बंगाल का नवाब बनाया। मीर कसीम ने अपने राजधानी को मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित किया मीर कसीम ने, और मुर्शिद कुली खान ने अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद यानी भागीरथी नदी के तट पर स्थानांतरित किया। किसने? मुर्शिद कुली खान ने। इसने इजारीदारी प्रथा प्रारंभ की तथा कृषकों को तकावी ऋण, तकावी ऋण मतलब खेती के लिए पहले ही दिया जाने वाला ऋण था, वो प्रदान किया। बंगाल की राजधानी था सबसे पहले क्रम में ढाका, फिर मुर्शिदाबाद, फिर मुंगेर। ढाका, मुर्शिदाबाद, मुंगेर, इस क्रम में बंगाल की राजधानी बना। सत्रह सौ चालीस ईस्वी में गिरिया के युद्ध में सरफराज को मारकर बिहार के सर सूबेदार अलवर्दी खां बंगाल का नवाब बना। इसने अपने शासनकाल में मुगलों को राजस्व देना क्या कर दिया? बंद कर दिया। और इसके शासनकाल में बंगाल इतना समृद्धशाली बन गया कि वो बंगाल को भारत का स्वर्ग कहा जाने लगा। और इसका उत्तराधिकारी उसका दामाद सिराजुद्दौला था। बीस जून सत्रह सौ छप्पन ईस्वी को काल कोठरी की त्रासदी नामक घटना घटी और इस घटना के रचयिता जेड हॉलवेड के अनुसार नवाब सिराजुद्दौला बीस जून की रात एक सौ छियालीस अंग्रेज व्यक्तियों को एक छोटी सी कोठरी में बंद कर दिया। अगले दिन सुबह एक सौ छियालीस में से केवल तेईस व्यक्ति ही जिंदा बचे। ठीक है, फिर है आपका पलासी का युद्ध जो कि तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को होता है, अंग्रेज के सेनापति रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला के बीच, जिसमें नवाब अपने सेनापति मीर जाफर की धोखाधड़ी करने के कारण पराजित हो जाता है और अंग्रेज ने मीर जाफर को बंगाल का नवाब बनाया। बक्सर का युद्ध, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में होता है अंग्रेज एवं मीर कसीम के बीच। अवध के नवाब शुजाउद्दौला और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के बीच हुआ था और इस युद्ध में भी अंग्रेजों की विजय हुई। इस युद्ध में अंग्रेज सेनापति हेक्टर मुनरो था। चलिए अगला प्रश्न पांच देखते हैं। निम्न में से कौन सा कथन, निम्न में से कौन सा काल क्रम के अनुसार सही है? तो सही कालक्रम के अनुसार आपको बताना है। सबसे पहले रामानुज की बात करते हैं, रामानुज हो जाएंगे, उसके बाद नामदेव, चैतन्य और तुलसीदास। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अब सारे देखते हैं, सारे इनका देखिए। रामानुजाचार्य का जो जन्म हुआ था, इनका कार्यकाल दस सौ सत्रह से ग्यारह सौ सैंतीस था। रामानुजाचार्य का जन्म दस सौ सत्रह ईस्वी में श्री पेरुमंदूर तमिलनाडु में हुआ था। ये जो थे इनका दर्शन था शंकराचार्य का, वो अद्वैतवाद दर्शन के विरुद्ध में प्रतिक्रिया है। उन्होंने विशिष्ट द्वैतवाद का मत दिया था, विशिष्ट द्वैतवाद का मत दिया था। ज्ञान के स्थान पर भक्ति को महत्व दिया। रामानुजाचार्य ने सगुण ईश्वर को उपदेश दिया। इन ब्रह्मसूत्र पर भी श्री भाष्य नाम से टीका लिखा और इनको दक्षिण में विष्णु का अवतार माना जाता है रामानुजाचार्य को।
अगला है आपके नामदेव, बारह सौ सत्तर से तीन सौ पचास, बारह सौ सत्तर से तीन सौ पचास नामदेव। रामानंद ने शिष्यों के सम, रामानंद के शिष्यों के समकालीन थे। नामदेव ने वरकरी संप्रदाय की स्थापना में प्रमुख भूमिका निभाई। वरकरी संप्रदाय में नामदेव के कुछ पदात्मक गीत हैं, वो है गुरु ग्रंथ साहिब में संग्रहित, गुरु ग्रंथ साहिब में संग्रहित है। नेक्स्ट है चैतन्य महाप्रभु, जो कि चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ तैंतीस तक इनका कार्यकाल था। नवद्वीप यानी नदिया जिला पश्चिम बंगाल में जन्मे चैतन्य महाप्रभु का वास्तविक नाम विश्वभर था। क्या था? विश्वभर। और इन्होंने बंगाल में आधुनिक वैष्णववाद या गौड़ीय वैष्णव धर्म की स्थापना की। ये सगुण उपासक तथा कृष्ण भक्ति शाखा से संबंधित थे। इनकी जीवनी पहले संस्कृत में मुरारी गुप्त ने तथा बंगला में वृंदावन दास ने लिखी थी। कृष्णदास कविराज ने बंगला में चैतन्य चरितामृत बंगला में चैतन्य चरितामृत की रचना की और इनका दर्शन अचित्त भेदो भेदो भेदवाद कहलाता है। इनके अनुयायी इन्हें कृष्ण का अवतार और गौरा गम महाप्रभु कहते हैं। क्या कहते हैं? गौरागम महाप्रभु कहते हैं। तुलसीदास पंद्रह सौ बत्तीस से लेकर सोलह सौ बत्तीस तक तुलसीदास थे। तुलसीदास की अगर हम बात करें तो तुलसीदास का जन्म एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। तुलसीदास सगुण उपासक कवि थे। तुलसीदास अकबर के समकालीन थे और तुलसीदास की कृतियों में रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, दोहावली, गीतावली, रामलला नच्छू, वरबे रामायण, वरवे रामायण आदि ये सभी तुलसीदास की कृतियां हैं। छठा नंबर प्रश्न देखेंगे कि निम्न में से कौन निम्न में से कौन अंग्रेज का कभी अध्यक्ष नहीं बने? तो इस प्रश्न का आंसर बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक कांग्रेस के कांग्रेस के कभी अध्यक्ष नहीं बने। उपाधि इन्होंने लोकमान्य का लिया। भारतीय अशांति के पिता कहे जाते हैं, वैलेंटाइन सिरोल के द्वारा कहा गया था। नारा इन्होंने दिया था, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। सुरेंद्रनाथ बनर्जी की अगर हम बात करें तो सुरेंद्रनाथ बनर्जी ये अठारह सौ पंचानवे में पूना में ये अध्यक्ष बनते हैं कांग्रेस के। अठारहवें अधिवेशन में उन्नीस सौ दो में अहमदाबाद से अध्यक्ष बनते हैं सुरेंद्रनाथ बनर्जी। गोपाल कृष्ण गोखले इक्कीसवें अधिवेशन जो उन्नीस सौ पाँच में हुआ था बनारस में, उसका अध्यक्ष थे। स्वदेशी और बहिष्कार आंदोलन का इन्होंने अनुमोदन किया था। महात्मा गांधी उनचालीसवें अधिवेशन जो उन्नीस सौ चौबीस में बेलगांव में हुआ था उसके अध्यक्ष थे। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी। इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम है और प्रथम अध्यक्ष व्योमेश चंद्र बनर्जी थे और अवकाश प्राप्त आई सी एस अधिकारी ये थे क्या थे? तो ये अवकाश प्राप्त अधिकारी थे। I S I कौन से अधिकारी थे? तो ये जो थे आई सी एस अधिकारी थे। मार्लो मिंटो सुधार कब आया? तो मार्लो मिंटो सुधार जो है ये आपका कब आया था? उन्नीस सौ नौ में। मार्लो मिंटो सुधार अधिनियम उन्नीस सौ नौ में आता है और उन्नीस सौ नौ का भारत परिषद अधिनियम, इसे मार्लो मिंटो सुधार कहते हैं। पहली बार मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व का उपबंध किया गया इसी में। इसके अंतर्गत मुस्लिम सदस्यों का चुनाव मुस्लिम मतदाता ही कर सकते थे। इस प्रकार मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक के रूप में जाना जाता है। भारतीयों को भारत सचिव एवं गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद में नियुक्ति की गई। भारतीय को भारत सचिव एवं गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी परिषद में क्या कर दी गई? नियुक्त की गई। नेक्स्ट है कि केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषद को पहली बार बजट पर वाद विवाद करने तथा सदस्यों को सार्वजनिक हित से संबंधित विषयों की विवेचना करने, प्रस्ताव करने का अधिकार प्रदान किया गया। केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषद की संख्या में वृद्धि की गई। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वाइसराय की कार्यकारिणी परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बने। इन्हें विधि सदस्य बनाया गया और इस अधिनियम के तहत Presidency Corporation, Chamber of Commerce, विश्वविद्यालय और जमींदारों के लिए अलग प्रतिनिधित्व का प्रावधान किया गया। निर्वाचित सदस्यों का चयन अप्रत्यक्ष रूप से किया गया। इस प्रकार भारत में पहली बार चुनाव प्रणाली प्रारंभ हुआ। इस एक्ट के प्रावधानों को हितैषी निरंकुशवाद की संज्ञा दी गई। मार्लो मिंटो सुधार ने उभरते हुए प्रजातंत्र को जान से मार जान से मार डाला, ये के एम मुंशी का कहा के एम मुंशी ने कहा कहे थे। अगला है आपका उन्नीस सौ उन्नीस का भारत शासन अधिनियम, जिसको मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार बोलते हैं। इसमें केंद्र में द्विसदनात्मक विधायिका की स्थापना की गई केंद्र में। उसके बाद राज्य परिषद तथा दूसरी केंद्रीय विधानसभा थी। राज्य परिषद के सदस्यों की संख्या साठ थी और चौंतीस निर्वाचित होते थे। उन उनका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता था। केंद्रीय विधान परिषद के सदस्यों की संख्या एक सौ चौवालीस थी, जिनमें से एक सौ चार निर्वाचित और चालीस मनोनीत होते थे। इनका कार्यकाल तीन वर्ष का था। दोनों सदनों के अधिकार समान थे। इनमें सिर्फ एक अंतर था कि बजट पर संस्कृति सॉरी बजट पर स्वीकृति प्रदान करने का अधिकार निचले सदन को था। प्रांतों में द्वैध शासन प्रणाली का प्रवर्तन किया गया और प्रांतों में द्वंद्व शासन के जनक लियोनस कार्टियस थे। उन्नीस सौ छह में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई उन्नीस सौ छह में। सती प्रथा का उन्मूलन किसके सहयोग से हुआ? तो सती प्रथा का उन्मूलन जो हुआ था वो राजा राम मोहन राय के सहयोग से हुआ था।
राजा राम मोहन राय सती प्रथा का उन्मूलन लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने राजा राम मोहन राय को की पहल पर अठारह सौ उनतीस ईस्वी में कानून बनाकर किया और आधुनिक भारत पुनर्जागरण के पितामह के रूप में विख्यात राजा राम मोहन राय ने अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में ब्रह्म समाज की स्थापना की। ठीक है, अन्य संस्थाएं की बात करें तो आत्मीय सभा का अठारह सौ पंद्रह में स्थापना करते हैं, हिंदू कॉलेज का अठारह सौ सत्रह में डेविड हेयर के सहयोग से करते हैं, वेदांत कॉलेज का अठारह सौ पच्चीस में करते हैं और ब्रह्म समाज का अठारह सौ अट्ठाईस में। ये सभी संस्थाएं जो हैं राजा राम मोहन राय के द्वारा स्थापित किया जाता है। फिर दयानंद सरस्वती के द्वारा स्थापित किया गया आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर में। दयानंद सरस्वती के द्वारा आर्य समाज अठारह सौ पचहत्तर मुंबई में। दयानंद सरस्वती के बचपन का नाम मूलशंकर था और इन्होंने नारा दिया था कि वेदों की ओर लौटो। नेक्स्ट है ईश्वरचंद्र विद्यासागर। ईश्वरचंद्र विद्यासागर के बचपन का नाम ईश्वरचंद्र बंदोपाध्याय था, बंदोपाध्याय। विधवा पुनर्विवाह, विधवा पुनर्विवाह कानून पारित किए थे सात दिसंबर अठारह सौ छप्पन ईस्वी को, विधवा पुनर्विवाह कानून को, और इनकी पुस्तक थी सोम प्रकाश। नेक्स्ट है शिव नारायण अग्निहोत्री। ये देव समाज लाहौर में के संस्थापक थे और शिव नारायण अग्निहोत्री अठारह सौ सतासी में, ध्यान रखिएगा। चलिए नाइन नंबर प्रश्न देखेंगे, मुगल और मेवाड़ के बीच संधि कब हुई थी? तो मुगल और मेवाड़ के बीच संधि सोलह सौ पंद्रह में होती है। सोलह सौ पंद्रह में मुगल और मेवाड़ के बीच संधि होती है। मुगल मेवाड़ के बीच संधि सोलह सौ पंद्रह में हुआ। मुगल शासक जहांगीर मेवाड़ शासक अमर सिंह के बीच। कंगारा अभियान जहांगीर के मुख्य अभियानों में से एक सबसे कठिन माना जाता है। जहांगीर ने दीन इलाही को समाप्त कर दिया एवं सुलह ए कुल की नीति जारी किया। सुलह ए कुल की नीति। कैप्टन हॉकिंस और सर थॉमस रो रो जहांगीर के ही शासनकाल में व्यापारिक अनुमति प्राप्त किया। जहांगीर के काल को मुगल चित्रकला का स्वर्णयुग कहा जाता है। चलिए दस नंबर प्रश्न है कि ताजमहल के लिए पत्थर कहाँ से लाया गया था? तो ताजमहल के लिए पत्थर मकराना से लाया गया था। कहाँ से? मकराना से। अपनी बेगम मुमताज महल की याद में शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण आगरा में इसकी कब्र के ऊपर करवाया। उस्ताद ईसा ने ताजमहल की रूपरेखा तैयार किया। उस्ताद ईसा ने ताजमहल का निर्माण करने वाला मुख्य स्थापत्य कलाकार उस्ताद अहमद लाहौरी था। हुमायूं के मकबरा को ताजमहल का पूर्ववर्ती माना जाता है। उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में यूनेस्को ने ताजमहल को विश्व विरासत सूची में शामिल किया। कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय लॉर्ड डफरिन था। लॉर्ड डफरिन का शासन जो था अठारह सौ चौरासी से अठारह सौ अट्ठासी था और इसके समय में तृतीय आंग्ल बर्मा युद्ध अठारह सौ पचासी से अट्ठासी ईस्वी में हुआ था और बर्मा को अंतिम रूप अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया था, बर्मा को अंतिम रूप से।
अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी ईस्वी को बॉम्बे में ए ओ ह्यूम के नेतृत्व में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। बंगाल टेंडेंसी एक्ट अठारह सौ पचासी ईस्वी तथा पंजाब टेंडेंसी एक्ट अठारह सौ सतासी और अवध टेंडेंसी एक्ट पारित किया गया। नागरिक सेवा के विकास के लिए एजिसन आयोग भारत आया, एजिसन आयोग। उसके बाद लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय सॉरी प्रथम, लॉर्ड हार्डिंग प्रथम अठारह सौ चौवालीस से अठारह सौ अड़तालीस तक इसका कार्यकाल था। ये जो था प्रथम आंग्ल सिख युद्ध अठारह सौ पैंतालीस से छियालीस ईस्वी इस अंग्रेज विजय हुआ था, इसी के समय हुआ था। लाहौर की संधि अठारह सौ छियालीस में होती है, लाहौर की संधि। खोंड जनजाति के बीच प्रचलित नरबलि प्रथा पर रोक लगाया था लॉर्ड हार्डिंग प्रथम। उसके बाद है लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग का कार्यकाल अठारह सौ छप्पन से अठारह सौ बासठ ईस्वी तक था। यह जो था भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल तथा ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम वायसराय था। कैनिंग के समय में ही अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम स्वतंत्र रूप से लागू हुआ। कैनिंग के समय भारत में पहला कानूनी विधवा विवाह कोलकाता में सात दिसंबर अठारह सौ छियासी ईस्वी को ईश्वर चंद्र विद्यासागर की प्रेरणा और देखरेख में संपन्न हुआ। अठारह सौ सतासी ईस्वी में कैनिंग के समय ही महालेखा परीक्षक पद का सृजन किया गया, जो स्वतंत्रता के बाद नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कहलाया। नेक्स्ट है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी व्यापंगत का सिद्धांत, यानी राज्य विलय की नीति को समाप्त कर दिया गया। इसने अठारह सौ इकसठ में इंडियन काउंसिल एक्ट पारित किया, इंडियन काउंसिल एक्ट पारित किया और पोर्टफोलियो प्रणाली लागू किया। फिर आता है लॉर्ड कर्जन, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच। लॉर्ड कर्जन लॉर्ड कर्जन जो था अठारह सौ निन्यानवे में भारतीय टंकन पत्र मुद्रा अधिनियम पारित कर अंग्रेजी स्वर्ण मुद्रा को भारत की कानूनी मुद्रा घोषित कर दिया। कर्जन ने उन्नीस सौ एक ईस्वी में सर कॉलिन स्कॉट मनक्रीफ की अध्यक्षता में एक सिंचाई आयोग, थॉमस रॉबर्टसन की अध्यक्षता में रेलवे आयोग और उन्नीस सौ दो ईस्वी में सर एंड्रयूज फ्रेजर की अध्यक्षता में एक पुलिस आयोग, सर थॉमस रैले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग का स्थापना किया। उन्नीस सौ पाँच में बंगाल विभाजन होता है और इसी समय उन्नीस सौ पाँच में पूसा में एक कृषि अनुसंधान संस्था खोली गई थी। उन्नीस सौ चार ईस्वी में इसके द्वारा सहकारी समिति का गठन किया गया और इसके द्वारा भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना भी की गई। चलिए बारह नंबर प्रश्न है, अलीगढ़ की संधि का सदस्य किसे किससे है? तो अलीगढ़ की जो संधि था ये आपका हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी और सिराजुद्दौला के बीच। अलीगढ़ की संधि ईस्ट इंडिया कंपनी और सिराजुद्दौला से था। नवाब सिराजुद्दौला ने मणिक चंद्र को कोलकाता का प्रभारी बनाया और इसका नाम बदलकर अलीनगर रख दिया, लेकिन मणिक चंद ने रिश्वत लेकर किला अंग्रेजों को सौंप दिया। क्लाइव द्वारा फ्रांसीसी बस्ती चंद्रनगर पर विजय के उपरांत बंगाल में अंग्रेजों की स्थिति और मजबूत हो गई और अंततः सिराजुद्दौला को अलीनगर की संधि फरवरी सत्रह सौ सत्तावन के लिए विवश होना पड़ा।
अलीनगर की संधि के फलस्वरूप अंग्रेजों को कोलकाता की किलेबंदी करने, सिक्के ढालने का आविष्कार, नवाब द्वारा युद्ध में हुई क्षतिपूर्ति का वचन दिया गया था तथा दोनों पक्षों ने भविष्य में शांति बनाए रखने का वादा किया। अगला है तेरह नंबर, यज्ञ की देखरेख कौन करता है? तो यज्ञ की देखरेख करते हैं ब्रह्मा। कौन? ब्रह्मा करते हैं। यजुर्वेद के मंत्रों का उच्चारण करने वाला पुरोहित अथर्यु कहलाता है। जो यजुर्वेद में मंत्रों का उच्चारण करता है उसको अथर्यु कहा जाता है। उद्गाता कौन होता है? सामवेद के मंत्रों के गाने वाले को उद्गाता कहते हैं और इसे सूर्य की स्तुति का मंत्र भी कहा जाता है। ऋग्वेद के ऋचाओं को पढ़ने वाले ऋषि को होत्री कहते हैं। सुलह एक कुल की नीति किसने अपनाया? तो सुलह एक कुल की नीति को अकबर ने अपनाया था। सुलह एक कुल की नीति को अकबर ने अपनाया था। अकबर जो था इसने सुलह एक कुल नीति के प्रवर्तक अकबर था। सुलह एक कुल का क्या अर्थ होता है? सार्वभौमिक शांति। धर्म से संबंधित अकबर ने दीन इलाही धर्म का शुरुआत पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी में किया और दीन इलाही संवत की शुरुआत पंद्रह सौ तिरासी में किया। जहांगीर जो है इसे न्याय का जन इसने न्याय का जंजीर लगवाया। जहांगीर ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी दिलवाया। इसके शासनकाल को चित्रकला का स्वर्णकला भी स्वर्णकाल भी कहा जाता है। हुमायूं ज्योतिष विद्या में विश्वास रखता था और इसके द्वारा प्रमुख युद्ध कलिंजर का युद्ध था पंद्रह सौ इकतीस में, चुनार का किला पंद्रह सौ बत्तीस में, चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनचालीस में, कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध पंद्रह सौ चालीस में, मच्छीवाड़ा का युद्ध पंद्रह मई पंद्रह सौ पचपन को और पंद्रह बाईस जून पंद्रह सौ पचपन को सरहिंद का युद्ध। ये सभी हुमायूं के द्वारा लड़ा गया युद्ध था। अब है बाबर का। बाबर में मुगल वंश का संस्थापक बाबर था। भारत पर इसने पांच बार आक्रमण किया था। प्रथम आक्रमण पंद्रह सौ उन्नीस में यूसुफ जाई जाति के विरुद्ध किया था और इसके द्वारा लड़ा गया युद्ध था पानीपत का, खानवा का, चंदेरी का, घांगरा का और फाइनली इसकी मृत्यु हो जाती है पंद्रह सौ तीस में। पानीपत का पहला युद्ध इक्कीस अप्रैल पंद्रह सौ छब्बीस को, खानवा का युद्ध होता है सत्रह मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस को, चंदेरी का युद्ध होता है उनतीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस को और घांगरा का युद्ध होता है छह मई पंद्रह सौ उनतीस को और फाइनली वो पंद्रह सौ तीस में आगरा में उसकी मृत्यु हो जाती है। इटली ने आक्रमण कर किस देश को जीता? तो इटली ने आक्रमण कर जो देश को जीता था वो था आपका, यहाँ पे दिया है, एक मिनट ऑप्शन कहाँ है, यहाँ पे, हाँ, मोरक्को। कौन था? मोरक्को। इटली ने आक्रमण करके मोरक्को को जीता था, ऑप्शन नंबर सी। इटली ने आक्रमण कर मोरक्को को जीता था। उत्तरी अफ्रीकन देश जिसकी राजधानी रवात, मुद्रा यहाँ का मोरक्कन दिरहम है। उसके बाद है एरिट्रेरिया। एरिट्रेरिया की जो पूर्व अफ्रीकन देश है ये भी, और इसकी राजधानी अस्मारा है। यहाँ की मुद्रा नामफा है, नाम नाक नाकफा नाकफा। अगला है सोमी सोमालीलैंड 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 ये भी पूर्वी अफ्रीकन देश है। इसकी राजधानी हारगिशा है, हरगिशा। अगला है अबिसीनिया। अबिसीनिया का पठार अबिसीनिया का पठार है, इथोपिया और सोमालिया में फैला हुआ है। यहाँ पे दिया है नोट में कि हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत कुल चार देश आता है, इरिट्रिया, जिबूती, इथोपिया और सोमाली। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत ये चार देश आता है। रुद्रादामन से संबंधित कौन सा अभिलेख है? तो जूनागढ़ अभिलेख जो है वो रुद्रादामन से संबंधित है। जूनागढ़ अभिलेख शक महाक्षत्रप रुद्रादामन का जूनागढ़ यानी गिरनार अभिलेख भी मौर्य साम्राज्य का इतिहास के विषय में जानकारी प्रदान करता है। रुद्रादामन संस्कृत का बड़ा प्रेमी था। उसने ही सबसे पहले विशुद्ध संस्कृत भाषा जूनागढ़ अभिलेख जारी किया और इसके पहले के सभी अभिलेख प्राकृत भाषा में रचित था। उसके बाद अगर हम बात करते हैं रुद्रादामन जो था, रुद्रादामन ने सुदर्शन झील गुजरात का जीर्णोद्धार किया और इस झील का निर्माण मौर्य काल में हुआ था। मंगल पांडे का संबंध किस इन्फेंट्री से था? तो मंगल पांडे का संबंध जो था वो चौंतीसवीं इन्फेंट्री से था, चौंतीसवीं इन्फेंट्री से। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे नामक एक सैनिक बैरकपुर गया बैरकपुर सॉरी बैरकपुर में गाय की चर्बी वाले कारतूसों को मुंह से काटने से स्पष्ट मना कर दिया, जिसके फलस्वरूप उन्हें आठ अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को गिरफ्तार करके फांसी दे दी गई। मंडल मंगल पांडे का संबंध चौंतीसवीं Bengal native infantry B N I से था। उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को बैरकपुर छावनी में चौंतीसवीं इन्फेंट्री रेजिमेंट के मंगल पांडे ने लेफ्टिनेंट बाग और मेजर ह्यूमन की हत्या कर दी। मंगल पांडे बलिया उत्तर प्रदेश के रहने वाले थे। दस मई अठारह सौ सत्तावन के दिन मेरठ की पैदल टुकड़ी, जो कि बीसवीं इन्फेंट्री से थी, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की शुरुआत करता है। अंग्रेजी भारतीय सेना का निर्माण सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में आरंभ हुआ और उस समय मेजर सिस्टर लॉरेंस को अंग्रेजी भारतीय सेना का जनक पुकारा जाता था। अगला प्रश्न इधर दिया हुआ है कि चतुर्थ बौद्ध संगति किसके शासन काल में हुआ था? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा कनिष्क। चतुर्थ बौद्ध संगति कनिष्क के काल में हुआ था। पहला आपका चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व राजगिरी में हुआ था। अजातशत्रु जो कि हर्यक वंश का शासक था, उसके शासनकाल में महाकश्यप इसके अध्यक्ष थे और सूत पिटक एवं विनय पिटक में इसका संकलन किया गया था। द्वितीय तीन सौ तिरासी ईस्वी पूर्व वैशाली में होता है। कालाशोक के शासक था, कालाशोक शिशुनाग वंश का शासक था। अध्यक्ष सुबुकामी या फिर सर्वकामी थे। इसमें जो है बौद्ध धर्म अस्थिवीर और महासंधिक में बटा, प्रथम विभाजन था ये।
तृतीय दो सौ पचास ईस्वी पूर्व पाटलिपुत्र में होता है, जिसके जो अध्यक्ष जो शासक था अशोक था मौर्य वंश का, अध्यक्ष मोगलीपुत्र तिस्स था और इसमें अधम पिटक अधम पिटक तीसरा पिटक का संकलन होता है। चतुर्थ जो है जो कि लास्ट आपका था वो प्रथम शताब्दी यानी अट्ठानवे ईस्वी में कश्मीर के कुंडलवन में, जो कि एकमात्र विहार से बाहर हुआ था। कनिष्क कुषाण वंश का राजा था जो कि इसका शासक था और पशुमित्र अध्यक्ष थे, अश्वघोष उपाध्यक्ष थे। ठीक है, इसमें जो है विभास शास्त्र नामक एक बौद्ध धर्म हीनयान और महायान में विभाजित हो गया, जो कि दूसरा विभाजन था। कनिष्क बौद्ध धर्म के महायान संप्रदाय का अनुयायी था। सोने के सर्वाधिक शुद्ध सिक्के कुषाणों द्वारा जारी किए गए। महाविभास सूत्र के रचनाकार वसुमित्र हैं। इसे बौद्ध धर्म का विश्वकोश भी कहा जाता है। गंधार शैली एवं मथुरा शैली का विकास कनिष्क के शासनकाल में हुआ था। चलिए उन्नीस नंबर है, स्वराज पार्टी का संबंध निम्न में से किस व्यक्ति से था? तो स्वराज पार्टी का संबंध जो था वो हो जाएगा आपका सी आर दास से। सी आर दास। असहयोग आंदोलन की समाप्ति और गांधी जी की गिरफ्तारी के बाद देश के वातावरण में एक अजीब निराशा का माहौल बन गया। ऐसी स्थिति में मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने एक नई विचारधारा को जन्म दिया। कांग्रेस ने विधानमंडलों के भीतर प्रवेश कर अंदर से लड़ाई का विचार प्रस्तुत किया और उन्नीस सौ तेईस के ईस्वी के चुनावों के माध्यम से विधानमंडल में पहुंचने की योजना बनाई। उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में कांग्रेस के गया अधिवेशन में बहुमत के साथ इस योजना को अस्वीकार कर दिया गया। ठीक है, सी आर दास ने कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र दिया और एक नई पार्टी कांग्रेस खिलाफत स्वराज पार्टी के गठन की घोषणा करते हैं। कौन? सी आर दास। इस पार्टी के बाद स्वराज पार्टी जो कि मार्च उन्नीस सौ तेईस ईस्वी के नाम से जाना जाता, स्वराज पार्टी मार्च उन्नीस सौ तेईस में बना था, जिसके नाम स्वराज पार्टी के नाम से जाना जाता है। सी आर दास और इसके अध्यक्ष स्वामी दयानंद सरस्वती ने जो सी आर दास और इसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू और महासचिव, एक मिनट, सी आर दास इसके अध्यक्ष बनते हैं और मोतीलाल नेहरू इसके सच महासचिव बनते हैं। ठीक है, और स्वराज शब्द का पहली बार प्रयोग स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया था, स्वराज शब्द का प्रयोग। उसके बाद होता है कि इंडियन ओपिनियन पत्रिका, इंडियन ओपिनियन पत्रिका उन्नीस सौ तीन में इनके समय की ही है। फिनिक्स आश्रम की स्थापना उन्नीस सौ चार में होती है। दक्षिण अफ्रीका से भारत दक्षिण अफ्रीका से भारत आगमन नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को होता है। उसके बाद साबरमती आश्रम की स्थापना उन्नीस सौ सोलह में होती है। ये सभी घटना जो है कब की है? तो ये इसी टाइम की है। फिर बाल गंगाधर तिलक की बात करते हैं, स्वराज पार्टी के समय की घटना है। अब है बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक का प्रमुख नारा था स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है।
इनकी प्रमुख पुस्तक केसरी थी मराठी भाषा में। इनका अंग्रेजी भाषा जो ये सॉरी इनका उपाधि क्या था? लोकमान्य था। इनका उपाधि लोकमान्य था और ये भारतीय अशांति के जनक कहे जाते थे। इन्हें ये उपाधि वैलेंटाइन सिरोल ने दिया था। भगत सिंह की बात करें तो उपाधि इनकी क्या थी? शाहिद आजम की उपाधि इन्हें महात्मा गांधी के द्वारा प्रदान किया गया था। तेईस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को इन, इनको फांसी हो गया था। लाहौर षड्यंत्र केस में शामिल थे। नारा इन्होंने दिया था इनकलाब जिंदाबाद, साम्राज्यवाद का नाश हो। बीस नंबर प्रश्न है कि सांप्रदायिक निर्वाचक का जनक किसे माना जाता है? तो सांप्रदायिक निर्वाचन के जनक लॉर्ड मिंटो द्वितीय को माना जाता है। लॉर्ड मिंटो द्वितीय को। लॉर्ड मिंटो द्वितीय उन्नीस सौ पाँच से उन्नीस सौ दस बंगभंग बंगभंग विरोधी तथा स्वदेशी आंदोलन दबाने का प्रयास किया। मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह में होती है। खुदीराम बोस को फांसी, बाल गंगाधर तिलक को राजद्रोह के आरोप में छह वर्ष का कारावास उन्नीस सौ आठ में होता है। भारतीय परिषद अधिनियम उन्नीस सौ नौ और मार्लो मिंटो सुधार अधिनियम उन्नीस सौ नौ पारित, जिसमें सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत होती है। सूरत में कांग्रेस का विभाजन ही उन्नीस सौ सात में होता है और उन्नीस सौ आठ का समाचार पत्र अधिनियम या फिर न्यूज़पेपर या फिर इंसाइटमेंट टू ऑफेंसेस एक्ट उन्नीस सौ आठ में पारित होता है। वाइसराय की कार्यकारिणी में पहली भारतीय सदस्य एस पी सिन्हा की नियुक्ति होती है। अब है लॉर्ड वेलेजली सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच, सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच। यह स्वयं को बंगाल का शेर कहता था। कौन? वेलेजली। इसने सहायक संधि की नीति सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में प्रारंभ किया। सबसे पहले सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में यह संधि हैदराबाद के निजाम से हुई। चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में टीपू सुल्तान जो है मारा गया। वसीन की संधि अठारह सौ दो ईस्वी में होती है और द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध अठारह सौ तीन से अठारह सौ पाँच में होता है। लॉर्ड इरविन की बात करें तो उन्नीस सौ छब्बीस से उन्नीस सौ इकतीस लॉर्ड इरविन था और लॉर्ड इरविन जो था वो साइमन कमीशन का भारत आगमन तीन जनवरी उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में, जिसका भारतीय द्वारा तीव्र विरोध किया गया। कांग्रेस के सर्वदलीय सम्मेलन में नेहरू रिपोर्ट की प्रस्तुति उन्नीस सौ अट्ठाईस में होती है। देसी रियासतों के संबंध में हरकोर्ट बटलर समिति की नियुक्ति उन्नीस सौ सत्ताईस में होती है। उसके बाद लाहौर के सहायक पुलिस अधीक्षक सैंडर्स की हत्या, दिल्ली विधानसभा के कक्ष में बम विस्फोट उन्नीस सौ उनतीस में, लाहौर षड्यंत्र केस, लंबे उपवास के कारण जतिन दास की मृत्यु उन्नीस सौ उनतीस में होती है। फिर लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव उन्नीस सौ उनतीस में पारित होता है। उन्नीस सौ तीस में सबनीय अवज्ञा आंदोलन आरंभ और दांडी यात्रा आरंभ होता है उन्नीस सौ तीस में। प्रथम गोलमेज सम्मेलन का कांग्रेस द्वारा बहिष्कार उन्नीस सौ तीस में होता है। गांधी इरविन समझौता पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को और सबनीय अवज्ञा आंदोलन स्थगित और कांग्रेस द्वारा जातीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने का निर्णय ये उन्नीस सौ इकतीस में ही होता है।
रैमजे मैकडोनाल्ड, तीनों गोलमेज सम्मेलन के दौरान इंग्लैंड का प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड था। इक्कीस नंबर प्रश्न है कि निम्न में कौन सुमेलित है? तो पहला है आपका कि भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बिरानवे प्रतिनिधि सरकार की स्थापना, ये आपका सुमेलित है। मार्लो मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ, केंद्र में द्वंद्व शासन, चलिए गलत है, अब देखते हैं। भारत परिषद अधिनियम की अगर हम बात करें तो प्रतिनिधि सरकार की स्थापना, इसके तहत निर्वाचन पद्धति का आरंभ अठारह सौ बिरानवे के भारत परिषद अधिनियम के तहत वार्षिक बजट पर बहस करने, सरकार से प्रश्न पूछने का अधिकार और प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली की शुरुआत, ये सभी आपका भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बिरानवे के तहत होती है। मार्लो मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ, इसमें भारतीय को विधि निर्माण, प्रशासन दोनों में प्रतिनिधित्व दिया गया। मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की सुविधा प्रदान की गई। गवर्नर जनरल की कार्यकारिणी का प्रथम भारतीय विधि सदस्य सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा को नियुक्त किया गया। मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार उन्नीस सौ उन्नीस, पहली बार प्रत्यक्ष चुनाव प्रणाली शुरू हुआ। द्विसदनीय व्यवस्था स्थापित किया गया। प्रांतों में द्वंद्व शासन प्रणाली लागू किया गया उन्नीस सौ उन्नीस में। पहली बार महिलाओं को वोट देने का अधिकार प्राप्त हुआ। महालेखा परीक्षक जिसको सी ए जी बोलते हैं, इसकी नियुक्ति होती है। भारत में लोक सेवा आयोग का गठन होता है और पहली बार केंद्रीय बजट को राज्य बजट से अलग कर दिया जाता है। फिर है भारत परिषद भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, इसमें सर्वप्रथम भारत में संघात्मक सरकार की स्थापना होती है। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना होती है। संघीय न्यायालय की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में होती है। बर्मा यानी म्यांमार जिसका वर्तमान नाम है, भारत से अलग होता है उन्नीस सौ सैंतीस में। उड़ीसा तथा सिंध दो नए प्रांत बनाए गए और केंद्र में द्वंद्व शासन व्यवस्था लागू किया गया। मार्लो मिंटो सुधार का संबंध सांप्रदायिक प्रतिनिधि से है। मांटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार का संबंध प्रांतों में द्वंद्व शासन से है। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस का संबंध केंद्र में द्वंद्व शासन से है। ठीक है, चलिए बाईस नंबर देखते हैं। राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन तैयार किए थे पिंगली वेंकैया ने। पिंगली वेंकैया। संविधान सभा ने बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया, जिसकी लंबाई चौड़ाई थ्री रेशियो टू है, लंबाई तीन और चौड़ाई दो। राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा में हंसा मेहता ने प्रस्तुत किया था। किसने प्रस्तुत किया था? हंसा मेहता ने। राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा में तीन रंग केसरिया, सफेद और हरा है। राष्ट्रीय ध्वज में चक्र का रंग नीला है, जिसमें चौबीस तीलियां हैं। इस तथा इसे सारनाथ में अशोक के चिन्ह सिंह स्तंभ पर बने चक्र से लिया गया है।
भारतीय ध्वज संहिता दो हज़ार दो। भारतीय ध्वज संहिता दो हज़ार दो के अनुसार सभी भारतीय नागरिक को, निजी संस्थाओं आदि को भी राष्ट्रीय ध्वज प्रदर्शन का अधिकार है। भिखाजी कामा की बात करते हैं तो भिखाजी कामा जो थी वो जर्मनी के स्टुटगार्ट शहर में बाईस अगस्त उन्नीस सौ सात ईस्वी को तिरंगा फहराई और ये दादा भाई नौरोजी की निजी सचिव थी। इन्हें भारतीय क्रांति की जननी भी कहा जाता है। श्यामलाल प्रसाद, ये श्यामलाल गुप्त प्रसाद ये विजयी विश्व तिरंगा प्यारा जो गीत है उसके रचयिता हैं। दो हज़ार अठारह में फीफा विश्व कप किस देश ने जीता था? तो चलिए हम इसको स्किप करते हैं। आंसर आप बी है, फ्रांस जीता था। लेकिन यहाँ दो हज़ार बाईस आपके लिए इम्पोर्टेंट है। दो हज़ार बाईस का जो फीफा हुआ है ये बाईसवां संस्करण था। आयोजन इसका बीस नवंबर दो हज़ार बाईस से अठारह दिसंबर दो हज़ार बाईस तक हुआ। मेजबान देश कतर दोहा था, जिसकी राजधानी दोहा है। कुल प्रतिभागी टीम इसमें बत्तीस थे। शुभंकर इसका लाइव था। लाइव एक अरबी शब्द है जिसमें जिसका अर्थ विशेष गुण और क्षमता वाले खिलाड़ी होता है। आधिकारिक प्रायोजक इसका बायजूज था, बायजूज। आधिकारिक गाना यानी सॉन्ग जो था ए नाइट टू रिमेंबर। उद्घाटन एवं समारोह समापन समारोह में उद्घाटन में बीस नवंबर दो हज़ार बाईस को अलखोर स्थित अल बयात स्टेडियम में इसका आयोजन किया गया और आधिकारिक शुरुआत कतर के शेख तमीम बिन अहमद अल धानी द्वारा किया गया। अठारह दिसंबर दो हज़ार बाईस को लुसे लुसेल स्टेडियम में जो है इसका समापन समारोह से पूर्व फीफा विश्व कप ट्रॉफी का अनावरण दीपिका पादुकोण के द्वारा किया गया, जो कि भारतीय अभिनेत्री थी दीपिका पादुकोण। फाइनल जो है आपका परिणाम ये हुआ कि उपविजेता फ्रांस बना और विजेता अर्जेंटीना बनता है तीसरी बार। तीसरा स्थान इसमें क्रोएशिया का होता है मोरक्को को पराजित करके। शीर्ष गोल स्कोर की बात करें तो किलियन एम्बाप्पे जो फ्रांस का है आठ गोल किया और लियोनल मेसी अर्जेंटीना का सात गोल किया। अवार्ड देखेंगे तो golden boot Kylian Mbappe France को आठ गोल के लिए दिया गया। सिल्वर बॉल किलियन एम्बाप्पे के लिए फ्रांस को दिया गया। Bronze ball Luka Modric Croatia को दिया गया। Golden glove Emiliano Martinez Argentina को दिया गया। FIFA young player award Enzo Fernandez Argentina के उनको दिया गया। FIFA FIFA fair play trophy England को मिला। अब अन्य महत्वपूर्ण तथ्य देखिएगा कि अर्जेंटीना ने फाइनल में फ्रांस को पेनाल्टी शूट आउट में चार दो से पराजित कर खिताब जीता था अर्जेंटीना ने। अर्जेंटीना छत्तीस वर्ष के बाद फीफा विश्व कप का खिताब जीता है। इससे पूर्व अर्जेंटीना उन्नीस सौ अठहत्तर में और उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में डिएगो माराडोना कप्तान थे, उस समय यह जीत चुका था। अर्जेंटीना के कप्तान लियोनल मेसी दो बार गोल्डन बॉल इससे पूर्व दो हज़ार चौदह में भी जीता था, जीतने वाली एकमात्र फुटबॉलर हैं फुटबॉलर हैं।
मेसी की बात करें तो विश्व कप इतिहास में सबसे अधिक छब्बीस मैच खेलने वाले फुटबॉलर बन चुके हैं मेसी। इन्होंने सर्वाधिक मैच खेलने के संदर्भ में जर्मनी के लोथर मंथाउस का रिकॉर्ड तोड़ा है। इक्कीस गोल में योगदान के साथ मेसी ने ब्राजील के दिग्गज खिलाड़ी पेले को पीछा छोड़ दिया। उन्होंने अब तक पाँच विश्व कप, तेरह गोल किए हैं और आठ गोल कराने में इनका योगदान है। फाइनल मुकाबले में किलियन एम्बाप्पे ने हैट्रिक लगाई और मेसी अर्जेंटीना के तरफ से विश्व कप में सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ी बन गए। विश्व कप के पहले मुख्य मुकाबले में अर्जेंटीना को सऊदी अरब ने दो एक से पराजित किया था। फीफा विश्व कप दो हज़ार बाईस में फ्रांस के स्टेफनी फ्रैपार्ट जर्मनी और कोस्टारिका के बीच मुकाबले में पुरुष विश्व कप में रेफरी की भूमिका निभाने वाली पहली महिला रेफरी बन गई। फीफा ने फ्रैपार्ट की सहायक सहायक के रूप में दो महिला ब्राजील की नुएला बैक और मैक्सिको के कारेन डियाज मेडिना को चुना था। फीफा विश्व कप दो हज़ार छब्बीस का आयोजन तीन देश यू एस ए, मैक्सिको, कनाडा में होगा। फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप दो हज़ार बाईस का आयोजन भारत करेगा। फीफा अंडर सेवनटीन महिला विश्व कप दो हज़ार बाईस का शुभंकर ईभा बनाया गया है। फीफा का फुल फॉर्म है Federation International de Football Association. इसकी स्थापना इक्कीस मई उन्नीस सौ चार को होती है। फीफा का हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। फीफा के वर्तमान अध्यक्ष जियानी इन्फेंटिनो है। प्रथम विजेता उरुग्वे है उन्नीस सौ तीस में और प्रथम अध्यक्ष श्री गुरबीन है फ्रांस के। प्रथम फीफा विश्व कप आयोजन उरुग्वे में हुआ था। अगला है चौबीस नंबर, अगला एशिया खेल कहाँ होगा? तो अगला एशिया जब पूछा गया था उस टाइम चीन की बात था। और आगामी एशियाई खेल दो हज़ार बाईस जो कि उन्नीसवां संस्करण है, ये चीन के हांगझोई शहर में आयोजित होने वाला था, जो कि कोरोना वायरस के कारण क्या हो गया, स्थगित हो गया। दो हज़ार तेईस में चीन में ही होगा। बीसवां एशिया खेल दो हज़ार छब्बीस वाला नगोया जापान में होगा। इक्कीसवां एशियाई खेल दो हज़ार तीस में दोहा कतर में होगा और बाईसवां दो हज़ार चौंतीस में सऊदी अरब में। चार चार साल के गैप में होता है। पहला एशियाई खेल चार मार्च से ग्यारह मार्च उन्नीस सौ इक्यावन तक नई दिल्ली में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। भारत एशिया खेलों की दो बार मेजबानी की, यानी उन्नीस सौ इक्यावन और उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में। उन्नीस सौ इक्यावन में हुए खेलों के पहले संस्करण की मेजबानी भारत ने की थी। पच्चीस है आपका कि छह अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस और नौ अगस्त उन्नीस सौ पैंतालीस को क्रमशः जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पे जो बम, परमाणु बम गिराए गए थे उनमें से कौन सी अभिक्रिया हुई थी? तो उनमें नाभिकीय विखंडन था। आंसर आपका सी हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पे देखिए, अच्छा, नाभिकीय अभिक्रिया वैसी अभिक्रिया है जिसमें एक भारी नाभिक दो भागों में टूटता है, नाभिकीय विखंडन कहलाता है। सबसे पहले नाभिकीय विखंडन स्ट्रांसमैन और हॉर्न के द्वारा दिखाया गया। उन्होंने जब यूरेनियम दो सौ पैंतीस न्यूट्रॉनों की बमबारी की तो पाया कि यूरेनियम के नाभिक दो खंडों में विभाजित हो जाते हैं। जब दो या दो से अधिक हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं और यह अत्यधिक ऊर्जा विमुक्त करते हैं तो इस अभिक्रिया को नाभिकीय संलयन कहते हैं। छब्बीस नंबर प्रश्न है आपका कि अलकनंदा और भागीरथी नदी कहाँ आकर मिलती है? तो अलकनंदा और भागीरथी देवप्रयाग में मिलती है। कहाँ पे? देवप्रयाग में। उसके बाद अलकनंदा भागीरथी देवप्रयाग हो गया। अलकनंदा के पिंडार हो जाएगा कर्णप्रयाग में। धौली गंगा विष्णु गंगा, अलकनंदा सब में कॉमन है, ठीक है। धौली गंगा कहाँ? विष्णु गंगा विष्णु प्रयाग में, और मंदाकिनी रुद्रप्रयाग में। जगोटा त्रिकोण से संबंधित देश है, तो जगोटा त्रिकोण से संबंधित देश दक्षिण कोरिया, ताइवान और जापान है, ऑप्शन नंबर ए। बरमूडा त्रिभुज अटलांटिक महासागर में स्थित है। बरमूडा त्रिभुज अटलांटिक महासागर में स्थित है। यह अमेरिका के फ्लोरिडा, प्यूर्टो और बरमूडा को जोड़ता है। स्वर्णिम त्रिभुज के अंतर्गत लाओस, थाईलैंड, म्यांमार आते हैं। अट्ठाईस है कि निम्न में से कौन इस्पात उद्योग के संबंध में सुमेलित है? इस्पात उद्योग के संबंध में सुमेलित है आपका तमिलनाडु सलेम, ये सही है। दुर्गापुर पश्चिम बंगाल में होगा, ना कि उड़ीसा में। भिलाई की बात करते हैं तो भिलाई आपका छत्तीसगढ़ में होगा, ना कि बंगाल में। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंतीस में होती है। राउरकेला उड़ीसा में है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में होती है। और बोकारो झारखंड में है, स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में होती है तृतीय पंचवर्षीय योजना के द्वारा। भारत चीन के बाद दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश है। भारत का पहला तटवर्ती इस्पात कारखाना विशाखापत्तनम आंध्र प्रदेश में लगाया गया है। उनतीस नंबर प्रश्न है कि निम्न को सुमेलित करें। यहाँ पे दिया है कि काजीरंगा राष्ट्र काजीरंगा, बांधवगढ़, नंदनकानन, मेलघाट, यहाँ पे आपको मैच करना है, ठीक है। तो काजीरंगा कहाँ पे है? असम में है। बांधवगढ़ कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है बांधवगढ़। नंदनकानन जो है ये आपका कहाँ पे हो जाएगा? उड़ीसा में हो जाएगा। और मेलघाट महाराष्ट्र में है। तो आंसर आपका सुमेलित ए हो जाएगा। दूध सागर जलप्रपात कहाँ स्थित है? तो दूध सागर जलप्रपात जो है ये आपका गोवा में है। कहाँ पे? गोवा और कर्नाटक के बीच स्थित है। इसके बीच भगवान महावीर और मोल्लोल राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। मांडवी नदी पर स्थित उत्तराखंड है। कैम्परी कॉल, टाइगर कॉल, वसुंधरा जलप्रपात आदि ये सभी है यहाँ पे। महाराष्ट्र में थोसेधर जलप्रपात, अंबोली जलप्रपात महाराष्ट्र में है। मध्य प्रदेश में कपिलधारा जलप्रपात, पांडव जलप्रपात चौदह किलोमीटर और खजुराहो से चौंतीस किलोमीटर दूर है आपका पांडव जलप्रपात पन्ना जिला में। धुआंधार जलप्रपात ये सभी आपका मध्य प्रदेश में है।
नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र कहाँ है? नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र कहाँ है? तो नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र अरुणाचल प्रदेश में है। कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। प्रमुख पार्क यानी राष्ट्रीय उद्यान की बात करें अरुणाचल प्रदेश का तो नामदफा, मोलिंग, पक्के टाइगर रिजर्व, पाखुई है। निम्न में से कौन सा मंडल सर्वाधिक गर्म होता है? तो क्षोभ मंडल सबसे ज़्यादा गर्म होता है। यह वायुमंडल का सबसे निचला परत होता है और इस मंडल में गर्म होने के कारण जो है इसमें जलवाष्प, एरोसोल एवं विभिन्न गैस उपस्थित होते हैं। क्षोभ मंडल में तापमान तापमान की गिरावट दर एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेल्सियस और एक किलोमीटर की ऊंचाई पर साढ़े sorry six point four degree Celsius होती है। सभी मौसमी घटना जैसे कोहरा हो गया, बादल, ओस, पाला, ये इनफैक्ट जो भी है अपना मौसमी संबंधित घटनाएं वो सभी आपका इसी मंडल में देखने को मिलता है। इसे संवहन मंडल, परिवर्तन मंडल, अधोमंडल भी कहते हैं। इसकी सबसे ऊपरी सीमा को क्षोभ सीमा या ट्रोपो ट्रोपोपॉज कहते हैं। समताप मंडल की ऊंचाई पचास किलोमीटर है और ये सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण विशेषता ओजोन गैस की परत की उपस्थिति है, जो कि सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है और पृथ्वी के लिए सुरक्षा कवच का कार्य करती है। मुलाब क्षेत्र, मदर ऑफ पेरल क्लाउड पाया जाता है इसमें। पृथ्वी का सुरक्षा कवच कहलाता है। तापमान यहाँ स्थिर होता है। मध्य मंडल है, इनकी उपस्थिति पचास से अस्सी किलोमीटर है। इसमें ऊंचाई तापमान में कमी होती है इसके ऊंचाई के साथ। और आयन मंडल, इसकी ऊंचाई अस्सी से छह सौ चालीस किलोमीटर के बीच होती है और ऊंचाई बढ़ने के साथ साथ तापमान में वृद्धि होती है। इस मंडल में विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं जिन्हें आयन कहते हैं। पृथ्वी के द्वारा भेजी गई रेडियो तरंग इस मंडल के द्वारा आपस वापस पृथ्वी पर लौट आती है। बाह्य मंडल जो है वो सबसे ऊपरी परत है। हाइड्रोजन और हीलियम गैस की प्रधानता होती है। अरोरा ऑस्ट्रेलिस और अरोरा वेरियोलिस की घटना मौजूद होती है वायुमंडल में। तैंतीस नंबर प्रश्न है कि कर्नाटक और महाराष्ट्र में अवस्थित पश्चिमी घाट को क्या कहते हैं? तो कर्नाटक और महाराष्ट्र में अवस्थित पश्चिमी घाट को सह्याद्री कहा जाता है। सह्याद्री। पश्चिमी घाट उत्तर में गुजरात के सौराष्ट्र से सटे ताप्ती नदी के मुहाने से दक्षिण में कन्याकुमारी तक फैला है। इसकी लंबाई सोलह सौ किलोमीटर है। पश्चिमी घाट को सह्याद्री कहा जाता है। सोलह डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा जो गोवा से गुजरती है सह्याद्री को दो भाग में बांटती है, उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री। उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री की सर्वोच्च श्रेणी क्रमशः कालसुबाई सोलह सौ चौंसठ और केंद्रमुखी अठारह सौ बिरानवे है। नीलगिरी ये जो है पश्चिमी घाट पर्वत पर है। नीलगिरी तमिलनाडु में स्थित है। कुछ हिस्सा केरल और कर्नाटक में है। इसका सर्वोच्च चोटी डोडा बेटा दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी जिसकी ऊंचाई छब्बीस सौ सैंतीस मीटर है, दोदा बेटा। पूर्वी और पश्चिमी घाट का मिलन बिंदु है नीलगिरी। अन्नामलाई तमिलनाडु में स्थित है। भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी छब्बीस सौ पंचानवे अन्नामलाई की पहाड़ी पर स्थित है। नेक्स्ट है पालघाट, तमिलनाडु के कोयम्बटूर से केरल के कोचिन को जोड़ता है।
निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो दिया है नाथुला सिक्किम, नाथुला सिक्किम सही है। रोहतांग हिमाचल प्रदेश, शिपकिला जम्मू कश्मीर, ये सही सुमेलित नहीं है। शिपकिला जम्मू कश्मीर नहीं बल्कि हिमाचल प्रदेश में है। कुछ दर्रा और संबंधित राज्य देखिए। पीर पंजाल बनिहाल दर्रा जम्मू कश्मीर में अवस्थित है, पीर पंजाल और बनिहाल। शिपकिला रोहतांग बारालाचा हिमाचल प्रदेश में है। लिपुलेखा नीति माना दर्रा उत्तराखंड में है। नाथुला जलेपला सिक्किम में है। बोमडिला दर्रा दीफू दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है। बुर्जिल दर्रा श्रीनगर से गिलगित को जोड़ती है। बनिहाल दर्रे से जम्मू जम्मू से श्रीनगर जाने का मार्ग गुजरता है बनिहाल दर्रे से, और जवाहर सुरंग इसी में स्थित है। पैंतीस है, रंगीत नदी कहाँ बहती है? तो रंगीत नदी सिक्किम में बहती है। कहाँ पे? सिक्किम में। रंगीत नदी और तीस्ता नदी सिक्किम की दो जीवन रेखा समझी जाने वाली नदियां में से है। रंगीत नदी और तीस्ता नदी की सहायक नदी, रंगीत नदी जो है वो तीस्ता की सहायक नदी है। संकोश नदी असम एवं अरुणाचल प्रदेश के बीच सीमा बनाती है, संकोश नदी। कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा आठ राज्य से गुजरती है, झारखंड, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, मिजोरम। इसमें आठ राज्य तो नहीं दिया हुआ है, दो पांच ही दिया हुआ है। तो इसका ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर आपका हो जाएगा ए। ठीक है, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को कर्क रेखा कहते हैं, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को। ये भारत के आठ राज्य से गुजरती है। वो आठ राज्य का नाम यहाँ है गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। ठीक है, इक्कीस जून को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है, इसे कर्क संक्रांति कहते हैं और इस दिन उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। किस अनुच्छेद के तहत नीति निर्देशक तत्व को न्यायालय में प्रश्नगत नहीं किया जा सकता? तो आंसर आपका अनुच्छेद सैंतीस है। अनुच्छेद सैंतीस के तहत नीति निर्देशक को न्यायालय में प्रश्नगत नहीं किया जा सकता। अनुच्छेद सैंतीस जो है वो नीति निर्देशक तत्वों की प्रकृति अनुच्छेद सैंतीस से स्पष्ट होता है। यह सर यह राज्य सरकार के द्वारा लागू करने के बाद ही नागरिकों को प्राप्त होता है। नीति निर्देशक तत्व का वर्णन भाग चार के अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक है। इसे आयरलैंड के संविधान से लिया गया है और इसका उद्देश्य कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। इसे वैधानिक शक्ति प्राप्त नहीं है, अतः इसे न्यायालय द्वारा लागू नहीं कराया जा सकता। राज्य नीति निर्देशक तत्व एक ऐसा चेक है जो बैंक की सुविधानुसार अदा की जाएगी, ये के टी शाह ने कहा था। और नोट में दिया है कि नीति निर्देशक तत्व को न्यायालय द्वारा परिवर्तनीय न होते हुए भी देश के शासन में मूलभूत माना जाता है तथा विधि बनाने में इन सिद्धांतों को लागू करना राज्य का कर्तव्य है।
आर्टिकल चालीस राज्य ग्राम पंचायत के गठन का प्रयास है। इकतालीस चौवालीस सॉरी अनुच्छेद चौवालीस अनुच्छेद चौवालीस में क्या है? समस्त नागरिक के लिए समान सिविल संहिता लागू करेगा। सबसे पहले गोवा में लागू किया गया। अनुच्छेद सैंतालीस है, राज्य के लोगों को पोषाहार स्तर, जीवन स्तर और लोक स्वास्थ्य का सुधार करेगा। मादक पदार्थ और हानिकारक दवाओं पर निषेध करेगा अनुच्छेद सैंतालीस। अड़तीस नंबर प्रश्न है कि राज्य निर्वाचन आयुक्त कौन पदच्युत कर सकता है राज्य निर्वाचन आयुक्त को? तो इस प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा जो प्रक्रिया उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने का है। राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति राज्यपाल करता है। नियुक्ति यह एक संवैधानिक प्राधिकरण है। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के के तहत राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किया गया। निम्न में निम्न में राष्ट्रपति के कार्यकाल से संबंधित कौन सा क्रम सही है? तो इस क्रम में आपसे पूछा गया है कि कौन सा क्रम संबंधित है आपको राष्ट्र राष्ट्रपति से सही, तो सही बताना है। तो सबसे पहले फखरुद्दीन की अगर हम बात करते हैं तो फखरुद्दीन अली अहमद का चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर था फखरुद्दीन का। तो सबसे पहले तो आपका यही हो जाएगा फखरुद्दीन। देखिए तीन ऑप्शन में तीनों में आपका फखरुद्दीन दिख रहे हैं, तो ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा। अब बताते हैं इस तीनों में से कैसे छांटना है, ये तो पहले ही कट गया। उसके बाद ज्ञानी जैल सिंह आते हैं, पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बिरासी से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी तक रहता है किनका? तो ज्ञानी जैल सिंह का, ज्ञानी जैल सिंह का। सेकंड देखिए ज्ञानी जैल सिंह किस में है, तो ज्ञानी जैल सिंह सेकंड आपको इसमें दिख रहे हैं। ऑप्शन आपका डी जो है वो बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत के राष्ट्रपति का क्रम कार्यकाल के अनुसार जो है वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सबसे पहले राष्ट्रपति थे उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ बासठ तक। सर पल्लवी राधाकृष्णन उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ तक एंड जाकिर हुसैन उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक। वीवी गिरी उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ उनहत्तर में यानी कि तीन मई से रहे थे बीस जुलाई तक, और फिर और चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से फिर चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर तक रहते हैं। डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद ये उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर तक। श्री नीलम संजीव रेड्डी पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बिरासी तक। ज्ञानी जैल सिंह पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बिरासी से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी तक। श्री आर वेंकटरमन पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बिरानवे तक रहते हैं। डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बिरानवे से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ संतानवे तक। श्री के आर नारायण पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ संतानवे से पच्चीस जुलाई दो हज़ार दो तक। Doctor A P J Abdul Kalam पच्चीस जुलाई से दो हज़ार दो पच्चीस जुलाई दो हज़ार दो से पच्चीस जुलाई दो हज़ार सात तक। श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जो कि एकमात्र महिला थी वो थी पच्चीस जुलाई दो हज़ार सात से पच्चीस पच्चीस जुलाई दो हज़ार बारह तक। श्रीमती प्रणब मुखर्जी पच्चीस जुलाई दो हज़ार बारह से पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह तक। फिर चौदह में श्री रामनाथ कोविंद पच्चीस जुलाई दो हज़ार सत्रह से पच्चीस जुलाई दो हज़ार बाईस तक और वर्तमान में पच्चीस जुलाई दो हज़ार बाईस को शपथ ग्रहण हुआ द्रौपदी मुर्मू का, और ये जो है हमारे भारत की सेकेंड महिला राष्ट्रपति हैं।
राष्ट्रपति की चर्चा भाग पाँच में किया गया है, अनुच्छेद बावन से बहत्तर तक। भारत में कितने बार आपातकाल लागू हो चुका है? तो भारत में तीन बार आपातकाल उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर में लागू हो चुका है। अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन बाह्य आक्रमण के आधार पर आपात की प्रथम घोषणा चीनी आक्रमण के समय छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को की गई थी। यह उद्घोषणा दस जनवरी उन्नीस सौ अड़सठ को वापस ले ली गई थी और दूसरी बार यह घोषणा तीन दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पाकिस्तान के युद्ध के समय की गई और तीसरी बार राष्ट्रीय आपात की घोषणा आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर छब्बीस जून उन्नीस सौ पचहत्तर को इंदिरा गांधी के द्वारा की गई थी। आपातकाल का चर्चा भाग अठारह में है। अनुच्छेद तीन सौ बावन बाह्य युद्ध बाह्य आक्रमण सशस्त्र विद्रोह के आधार पर होता है। छप्पन में क्या है? तीन सौ छप्पन में राज्य में संवैधानिक तंत्र की विफलता पर राष्ट्रपति शासन और तीन सौ साठ में वित्तीय आपात से संबंधित न्यूनतम दो माह के लिए होता है। भारत में अब तक वित्तीय आपात अनुच्छेद तीन सौ साठ का प्रयोग कभी नहीं हुआ है। संविधान के उद्देशिका में किस मौलिक अधिकार का वर्णन नहीं है? तो संविधान के उद्देशिका में समाजवाद, पंथ निरपेक्ष, अखंडता शब्द बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था। ठीक है, आंसर आपका हो जाएगा विचार की स्वतंत्रता ये नहीं है, सॉरी आर्थिक स्वतंत्रता इसमें नहीं है। इकतालीस का आंसर आपका हो जाएगा, एक मिनट मैं क्वेश्चन दूसरा पढ़ ली। संविधान के उद्देशिका में किस मौलिक अधिकार का वर्णन नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर आर्थिक हो जाएगा, आर्थिक स्वतंत्रता का नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका एक करेक्ट हो जाएगा। उद्देशिका में पांच उद्देशिका में पांच प्रकार की स्वतंत्रता है, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना। ठीक है, यहाँ पे दिया हुआ है, देखते हैं पांच प्रकार का है। उद्देशिका तीन प्रकार की न्याय है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। उद्देशिका में दो प्रकार की समानता है, प्रतिष्ठा और अवसर का। हमारे हमारी प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व के आदर्शों को फ्रांस की क्रांति सत्रह सौ उन्नासी में लिया गया, नवासी में लिया गया, सॉरी नवासी में। प्रस्तावना अमेरिकी संविधान प्रथम लिखित संविधान से लिया गया है, लेकिन प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है। उद्देशिका या प्रस्तावना को तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा में जवाहरलाल नेहरू ने पेश किया। इसकी स्वीकृति बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को मिली और छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास से अंगीकृत किया गया। पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित समिति कौन सा है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा option number C, Balwant Rai Mehta समिति। त्रिस्तरीय पंचायत की बात कही थी, इसका गठन उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। ग्राम स्तर पर ग्राम पंचायत, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति और जिला स्तर पर जिला परिषद। पंचायत से संबंधित अन्य समिति में अशोक मेहता समिति भी है, जिन्होंने उन्नीस सौ सतहत्तर में द्विस्तरीय पद्धति यानी मंडल पंचायत और जिला परिषद की बात की थी।
जे जी वी के राव समिति उन्नीस सौ पचासी में अपनी रिपोर्ट देती है और प्रतिनिधित्व के तरीके में सुधार को लेके। एल एम सिंघवी समिति उन्नीस सौ छियासी में पंचायतों को संवैधानिक दर्जा दिलाने से संबंधित है। पी के थुंगन समिति उन्नीस सौ अट्ठासी में पंचायतों का संबंध सीधे संघ सरकार से होना चाहिए। मल्होत्रा समिति बीमा क्षेत्र में सुधार। रेखी समिति अप्रत्यक्ष कर से है रेखी समिति। देशमुख समिति की बात करें तो राष्ट्रीय महिला समिति शिक्षा समिति का गठन। तैंतालीस है, अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किस समिति की सिफारिश पर की गई? तो आंसर हो जाएगा कि अंतर्राज्यीय परिषद का सरकारिया समिति, जो कि ऑप्शन भी नहीं है, उन्नीस सौ तिरासी में सिफारिश को मानते हुए वी पी सिंह के नेतृत्व में नेतृत्व वाली जनता दल सरकार ने उन्नीस सौ नब्बे में की थी। ठीक है, अंतर्राज्यीय परिषद का गठन सरकारिया आयोग उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी की सिफारिश को मानते हुए वी पी सिंह के नेतृत्व वाली जनता दल सरकार ने उन्नीस सौ नब्बे में की थी। अंतर्राज्यीय परिषद का गठन अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के तहत राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। केंद्र राज्य के बीच संबंध स्थापित करना, अध्यक्ष इसके प्रधानमंत्री होते हैं। के संथानम समिति भ्रष्टाचार विरोधी समिति का गठन करता है उन्नीस सौ बासठ से और रिपोर्ट देता है उन्नीस सौ चौंसठ में। नियोगी समिति आर्थिक नियोजन से संबंधित, इसका गठन उन्नीस सौ छियालीस में होता है। राजमन्नार आयोग उन्नीस सौ सत्तर में, ये केंद्र राज्य के बीच विवादों में सुधार के लिए है। उद्देशिका बयालीसवें संविधान संशोधन में कौन सा शब्द जोड़ा गया? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा तीन शब्द था, एक समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया। बयालीसवें संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया और इसे लघु संविधान भी कहते हैं। अगला प्रश्न है कि भारत के राष्ट्रपति को किस प्रकार पदच्युत किया जाता है? तो भारत के राष्ट्रपति को संसदीय प्रक्रिया से पदच्युत किया जाता है। राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाकर उसे पदच्युत किया जाता है महाभियोग पर। इसका प्रावधान संविधान के अनुच्छेद इकसठ में किया गया है। और राष्ट्रपति संविधान के प्रावधानों के उल्लंघन पर संसद के किसी भी सदन द्वारा उस पर महाभियोग लगाया जा सकता है, परंतु इसके लिए वो आवश्यक है कि राष्ट्रपति को चौदह दिन पहले लिखित सूचना दी जाए, जिस पर उस सदन के एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर हो। संसद के उस सदन जिसमें महाभियोग का प्रस्ताव पेश है के दो तिहाई सदस्यों द्वारा पारित कर देने पर प्रस्ताव दूसरे सदन में जाएगा। तब तक दूसरा सदन राष्ट्रपति पर लगाए गए आरोपों की जांच करेगा और ऐसी जांच में राष्ट्रपति के ऊपर लगाए गए आरोपों को सिद्ध करने वाला प्रस्ताव दो तिहाई बहुमत से पारित हो जाता है, तब राष्ट्रपति पर महाभियोग की प्रक्रिया पूरी समझी जाएगी और राष्ट्रपति की रिक्ति को छह माह के अंदर भरना होता है।
चलिए अगला है छियालीसवां, संघात्मक सरकार में क्या होता है? तो संघात्मक सरकार में क्या होता है? शक्तियों का विकेंद्रीकरण होता है। संघात्मक सरकार मतलब शासन की वह प्रणाली जिसमें शक्तियों का विभाजन केंद्र और राज्य के मध्य संविधान या कानून के अंतर्गत किया जाता है। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? तो भारत का राष्ट्रीय वृक्ष जो है फाइकस बेथालोसिस है, यानी कि बरगद। इसका दोनों नाम याद रखिएगा, हो सकता है आपको साइंटिफिक नेम दे दिया जाए ऑप्शन में। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन है? तो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव गंगा डॉल्फिन है, प्लांट प्लांटानिस्टा गैंगेटिक, प्लांटानिस्टा गंगेटिक। राष्ट्रीय ध्वज हमारा है तिरंगा। राष्ट्रीय गान सॉरी राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ है। राष्ट्रीय गान जनगण मनगण। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम। राष्ट्रीय पशु बाघ है, फूल कमल है, फल आम है, पक्षी मोर है, मुद्रा रुपया है। चिली का चुकीमाता खाने किसके लिए प्रसिद्ध है? तो चिली का चुकीमाता खाने जो है ये कॉपर के लिए प्रसिद्ध है। चिली का चुकीमाता तांबा खान दक्षिण अमेरिका के एंडीज पर तीन हज़ार मीटर की ऊंचाई पर है। इसे विश्व के तांबा की राजधानी भी कहा जाता है। सर्वाधिक तांबा उत्पादन देश चिली है। ब्राजील की अमापा खान संसार में मैंगनीज की सबसे बड़ी खान है। पचास नंबर है, नर्मदा बचाओ आंदोलन से कौन जुड़ी है? तो नर्मदा बचाओ आंदोलन से जुड़ी मेधा पाटकर हैं। नर्मदा बचाओ आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ नवासी में होती है मेधा पाटेकर के द्वारा। उद्देश्य क्या था कि बांध बांध को रोककर पर्यावरण विनाश तथा लोगों के विस्थापना को रोकना। इसके अन्य प्रमुख नेता थे अनिल पटेल, बाबा आमटे, अरुंधति राय। पर्यावरण की रक्षा के लिए जो आंदोलन हुआ है उसमें एक चिपको आंदोलन था जिसकी शुरुआत उन्नीस सौ तिहत्तर में होती है उत्तर प्रदेश में। वर्तमान उत्तराखंड के चमोली जिला के गोपेश्वर नामक संस्था पर हुई है, ठीक है। और इस आंदोलनकर्ता पेड़ों, इसमें जो आंदोलनकर्ता थे वो पेड़ों से चिपक कर उन्हें काटने से बचाते थे। सुंदरलाल बहुगुणा चिपको आंदोलन के प्रणेता श्री चांडी प्रसाद भट्ट के प्रमुख सहयोगी थे। चांडी प्रसाद भट्ट के सुंदरलाल बहुगुणा टिहरी बांध आंदोलन के जनक थे। अब है साइलेंट घाटी आंदोलन। ये उन्नीस सौ तिहत्तर में केरल के कुंतीपुछ नदी पर बनाए जा रहे कुंदेर मुख जल विद्युत परियोजना के विरोध में किया गया था। जंगल बचाओ आंदोलन उन्नीस सौ अस्सी में वर्तमान झारखंड अर्थात तब से बिहार एवं उड़ीसा में प्रारंभ किया गया था। कारण क्या था कि सरकार ने प्रकृति साल के वृक्ष को काट कर उसे उसके स्थान पर कीमती सागौन वृक्ष के रोपण की योजना बनाई, तो श्रीभूमि क्षेत्र के आदिवासी के द्वारा आंदोलन किया गया।
इक्यावन है कि भारतीय जलवायु से संबंधित ई एन एस ओ क्या है? E N S O El Nino South इसका फुल फॉर्म होगा, option number El Nino South oscillations, option number B. इसकी अगर हम बात करते हैं तो यह एल नीनो प्रशांत महासागर के भूमध्य क्षेत्र की समुद्री घटना है। यह दक्षिण अमेरिका के दक्षिण अमेरिका के पश्चिमी तट पर स्थित इक्वाडोर और पेरू देशों के तटीय समुद्री जल में कुछ सालों के अंतराल पर घटित होती है और इससे समुद्र की सतही जल का ताप सामान्य से अधिक हो जाता है। दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या किस राज्य की है? तो वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए उत्तर प्रदेश। सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश, दूसरा महाराष्ट्र है, तीसरा बिहार है, ठीक है, और चौथा पश्चिम बंगाल। जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा बिहार का है ग्यारह सौ छह। भारत का क्षेत्रफल पूरी दुनिया के क्षेत्रफल का दो पॉइंट चार फीसदी है। विश्व की कुल आबादी की तुलना सत्रह दशमलव पाँच परसेंट लोग भारत में रहते हैं और जनसंख्या के आधार पर उत्तर प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य है, जहां देश की कुल जनसंख्या सोलह परसेंट लोग रहते हैं। निम्नलिखित का उचित मिलान करें, यहाँ पे आपको मैच करना है क्वेश्चन नंबर तिरपन का। तो चलिए मैच करते हैं। सबसे पहले तिरपन नंबर क्वेश्चन में इसमें दिया है कि टिहरी बांध, टिहरी बांध कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। सरदार सरोवर बांध की बात करते हैं तो ये आपका गुजरात में है, सरदार सरोवर बांध। तुंगभद्रा आपका कर्नाटक में है। हीराकुंड उड़ीसा में है। सामने सामने आपका सही है A B C D, option A बिल्कुल करेक्ट दे दिया है। अगला है चौवन नंबर, निम्न में कौन सही नहीं है? दलदली मिट्टी कक्ष किरण, नमकीन मिट्टी मरुभूमि, पीट मिट्टी उत्तर प्रदेश, लेटेराइट मिट्टी तमिलनाडु। तो इसमें से जो आपका सी है पीट मिट्टी उत्तर प्रदेश, ये सही नहीं है। Because देखिएगा कि दलदली मिट्टी कक्ष का रंग सही है, नमकीन मिट्टी आपका मरुभूमि भी सही है, पीट मिट्टी केरल एवं तमिलनाडु हो जाएगा, केरल और तमिलनाडु। लेटेराइट मिट्टी भी तमिलनाडु है। कांच का गहरा नीला रंग किस कारण होता है? तो कांच का गहरा नीला रंग जो होता है वो आपका कोबाल्ट ऑक्साइड के कारण होता है। कोबाल्ट और ऑक्सीजन परमाणु शामिल होते हैं। निर्माण के समय पिघले हुए कांच में अलग अलग धातुएं की ऑक्साइड, सल्फाइड, लवण और अन्य यौगिक को डालने से कांच में रंग आ जाता है। सोडियम क्रोमोट से क्रोम, क्रोमेट से कांच का रंग हरा होता है। फेरिक ऑक्साइड से भूरा, गोल्ड क्लोराइड से रूबी लाल, कैडेमियम सल्फेट से पीला, क्यूप्रिक लवण से पीकॉक नीला, क्यूप्रस ऑक्साइड से चटक लाल, मैग्नीज डाइऑक्साइड से लाल और क्रोमियम ऑक्साइड से हरा हो जाता है। फोटोक्रोमैटिक कांच सिल्वर क्लोराइड की उपस्थिति के कारण धूप में स्वतः काला हो जाता है। अमीबा किससे भोजन ग्रहण करता है? तो अमीबा जो है वो कूटपाद से अपना भोजन ग्रहण करता है, पेसुडोपोडिया बोलते हैं उसको, कूटपाद। अमीबा एक प्रकार का परजीवी यानी प्रोटोजोआ है जिसकी अधिकांश जातियां नदी, तालाब, मीठे पानी, झील, पोखर आदि में पाई जाती है। यह एक कोशिकीय जीव होता है।
इनमें कौन सबसे कम प्रदूषण सॉरी इनमें से सबसे कम प्रदूषण किससे होता है? तो सबसे कम प्रदूषण सी एन जी से होता है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। यह बहुत सी ही सस्ती होती है, जिसका माइलेज पेट्रोल और डीजल की तुलना अधिक होता है। इसके धुएं इसके धुएं से पर्यावरण की कोई नुकसान नहीं होता है और इंजन की आवाज़ कम होती है। प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसने दिया? तो प्रकाश का तरंग सिद्धांत हाइजेंस ने दिया था, हाइगेंस ने। प्रकाश दो प्रकार के गुण पाए जाते हैं, एक तरंग गुण होता है जिसको वेव नेचर बोलते हैं और दूसरा होता है पार्टिकल नेचर, कोणीय गुण। तरंग गुण के कारण प्रकाश व्यतिकरण, विवर्तन, ध्रुवण और अपवर्तन करते हैं। अपरावर्तन सीधे रेखा में गमन होता है, जबकि प्रकाश के विद्युत प्रभाव का कॉम्पटन प्रभाव प्रकाश के कण सिद्धांत का व्याख्या करता है और तरंग सिद्धांत का वर्णन हाइगेंस ने प्रकाश का कणीय सिद्धांत सर्वप्रथम न्यूटन ने दिया था। कणीय सिद्धांत। प्रकाश के तरंग का सिद्धांत हाइगेंस ने सोलह सौ अठहत्तर ईस्वी में दिया। इसके अनुसार समस्त संसार में अत्यंत हल्का और रहस्यमयी पदार्थ भरा हुआ है। तारों के बीच विशाल शून्यावकाश में भी, ठोस द्रव के अंदर और परमाणु के अभ्यंतर में भी है। न्यूटन बराबर क्या है कि न्यूटन जो है न्यू एक मिनट न्यूटन न्यूटन ने कहा था गति का नियम कुल तीन दिया था। आइंस्टीन सापेक्षता का सिद्धांत दिया और आर्किमिडीज ने उत्पालक उत्प्लावकता का सिद्धांत दिया। इनमें कौन परजीवी पादप है? तो कसकुटा आपका परजीवी पादप है। परजीवी वैसा पादप जो दूसरे जीव पर रहकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, परजीवी। अमलगम क्या है? तो अमलगम एक तरल पारा मिश्रित धातु है, ऑप्शन नंबर ए। अमलगम पारा और अन्य किसी धातु से मिलकर बना मिश्र धातु है। लोहा के साथ पारा मिश्र धातु नहीं बनाता है। डी एन ए किसमें पाया जाता है? तो डी एन ए केंद्रक में पाया जाता है। केंद्रक के अलावे माइटोकॉन्ड्रिया हरित लवक में भी पाया जाता है। डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड इसका फुल फॉर्म होता है। अनुवांशिक क्रिया का संचालन करना इसका काम है। और डी एन ए का खोज फ्रेडरिक मिशर अठारह सौ उनहत्तर में किया था। चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर, यदि किसी वस्तु का संवेग दुगुना कर दिया जाए तो उसके गतिज ऊर्जा में कितनी प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी? तो अगर संवेग दुगुना कर देंगे तो गतिज ऊर्जा तीन सौ प्रतिशत वृद्धि हो जाएगी, तीन सौ प्रतिशत। गतिज ऊर्जा किसी वस्तु की वह ऊर्जा हो ऊर्जा है जो उसकी गति के कारण से उत्पन्न होती है। यदि दो पिंड की गतिज ऊर्जा एक समान है तो कम द्रव्यमान वाले पिंड का संवेग अधिक होता है, यानी काइनेटिक एनर्जी बराबर one by two M V square होता है और संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुने वेग। संवेग एवं गतिज ऊर्जा का संबंध है काइनेटिक एनर्जी बराबर P square by two M और संवेग को दुगुना करने पर गतिज ऊर्जा भी चरगुनी हो जाती है। यहाँ पे आपका एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है।
दांत के निर्माण में कौन सॉरी दांत के निर्माण में निम्न में से किस तत्व का सर्वाधिक भूमिका है? तो दांत के निर्माण में कैल्शियम का भूमिका होता है। लास्ट मोलर को अकल दांत कहा जाता है, जो अठारह गुने चौबीस मतलब अठारह से चौबीस वर्ष की उम्र में निकलता है। मनुष्यों में कुल बावन यानी कि बीस प्लस बीस प्लस बारह दांत निकलते हैं। स्तनधारियों में सर्वाधिक दांत घोड़े सुअर के होते हैं, जिसकी संख्या चौवालीस होती है। दांतों की सबसे बाहरी आवरण इनामेल कहलाता है, जो शरीर के सबसे कठोर संरचना है। इनामेल के कारण ही दांतों का रंग सफेद होता है। पाँच साल से कम उम्र के बच्चों के दांतों की संख्या बीस होती है। बच्चों में प्रीमोलर नहीं पाया जाता है। दांत वयस्क मनुष्य में चार प्रकार के होते हैं। इंसीजर आठ होता है, केनाइन चार होता है, प्रीमोलर आठ होता है, मोलर बारह होता है और टोटल मिला के बत्तीस होता है। प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रकृति कैसी होती है? तो इसकी ऋणात्मक होती है। प्रतिचुंबकीय पदार्थ की चुंबकीय प्रकृति ऋणात्मक होती है। प्रति प्रति चुंबकीय पदार्थ के मुख्य प्रति सॉरी चुंबकीय पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं। प्रतिचुंबकीय वह पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में विपरीत दिशा में चुंबकीय हो जाता है, जैसे जस्ता, बिस्मथ, तांबा, चांदी, सोना, हीरा इत्यादि। ये सभी आपका प्रतिचुंबकीय है। नेक्स्ट दूसरा है आपका अनुचुंबकीय। अनुचुंबकीय वह पदार्थ चुंबकीय क्षेत्र में आने से चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में थोड़ा चुंबकीय होता है, जैसे आपका प्लेटिनम हो गया, क्रोमियम, सोडियम, एल्युमिनियम, ऑक्सीजन। लौह चुंबकीय ऐसा पदार्थ जो चुंबकीय क्षेत्र में रहने से चुंबकीय क्षेत्र में प्रबल रूप से चुंबकीय हो जाता है, लोहा, निकेल, कोबाल्ट, इस्पात इत्यादि। पैंसठ है, इनमें से कौन टैग पॉली पॉलीमेराइज एंजाइम का स्रावन करता है? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका Escherichia coli. Escherichia coli Taq polymerase enzyme का स्रावन करते हैं। पास्टुरेला पेस्टिस प्लेग रोग, लिस्मैनिया डोनावनी कालाजार और विब्रियो कलेरी हैजा रोग। संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो संतोष ट्रॉफी का संबंध हो जाएगा आपका फुटबॉल से। Ranji trophy, Irani trophy, Deodhar trophy, C K Naidu trophy cricket से संबंधित है। फुटबॉल से संबंधित है Durand cup, Rovers cup, Santosh trophy, Merdeka trophy, Subroto Mukherjee cup, ये सभी फुटबॉल से है। हॉकी से है Beighton cup, Aga Khan cup, Nehru trophy. और गोल्फ से है वाकर कप, राइडर कप और डनहिल कप। सड़सठ नंबर प्रश्न है कि दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली का प्रतिफल है। तो दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली का प्रतिफल क्या हो जाएगा? तो इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, जो कि इधर है ही नहीं, ऑप्शन इधर दिया हुआ है।
युवा अशांति। दोषपूर्ण शिक्षा प्रणाली का प्रतिफल युवा अशांति है, ऑप्शन नंबर डी। वस्तु संयोग स्थापन्य का उदाहरण है। वस्तु संयोग स्थापन्य का उदाहरण है। देखिए इसमें हो जाएगा वस्तु संयोग स्थापन्य का सही उदाहरण पेन और स्याही है, पेन और स्याही। अब कैसे देखिए, स्थान स्थापन्य वस्तुओं से अभिप्राय उन वस्तुओं से है जो एक ही उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक दूसरे के स्थान पर प्रयोग किए जा सकती है। इनमें एक वस्तु की मांग और दूसरी वस्तु की कीमत में धनात्मक संबंध होता है, जैसे चाय कॉफी का, चीनी गुड़ का, पेप्सी कोका कोला का। जब समाज सभी निकायों को मापदंडों के साथ पालन करता है तो उसे कहते हैं, तो तो उसे क्या कहेंगे, समाजीकरण कहा जाएगा। जब समाज सभी नियमों के मापदंडों को एक साथ पालन करता है तो उसे समाजीकरण कहते हैं। और समाजीकरण वह प्रक्रिया है जिसके माध्यम से मनुष्य मनुष्य समाज के विभिन्न व्यवहार, रीति रिवाज, गतिविधियों आदि को सीखता है। इसके माध्यम से वह संस्कृति को आत्मसात करता है। सत्तर नंबर है कि एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है, तो एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine point four six into ten to the power fifteen metre या nine point four six into ten to the power twelve metre, दोनों में से कोई हो करेक्ट हो जाएगा। आंसर आपका ए हो जाएगा। प्रकाश वर्ष खगोलीय दूरी का वह इकाई है जो एक वर्ष में प्रकाश द्वारा तय की गई दूरी होती है। प्रकाश वर्ष खगोलीय दूरी का मात्रक होता है और एक प्रकाश वर्ष बराबर nine point four six into ten to the power fifteen metre होता है। I came I saw I conquered किसने कहा था? तो ये कथन जो है आपका जूलियस सीजर ने कहा था, जूलियस सीजर ने, sorry Julius Caesar option number D है। There is no such things as a free lunch पुस्तक किसने लिखा है? तो इस पुस्तक के जो लेखक हैं वो हो जाएंगे फ्राइडमैन। फ्राइडमैन की पुस्तक है there is no there is no such things as a free lunch, option number B. चलिए अगला प्रश्न आता है कि भारत का राष्ट्रपति किस प्रकार का वीटो का प्रयोग नहीं करता है? तो इसमें विशेषिक अधिकार का प्रयोग भारत के राष्ट्रपति नहीं करते हैं। संविधान राष्ट्रपति को स्वीकृति या अस्वीकृति देने के लिए कोई समय सीमा नहीं देता है। यदि राष्ट्रपति किसी बिल पर कोई निर्णय न दे ने न दे तो पॉकेट वीटो का प्रयोग माना जाता है। यह राष्ट्रपति के विवेकाधिकार शक्ति के अंतर आता है। अनुच्छेद एक सौ ग्यारह ये कहता है कि विधेयक के संदर्भ में राष्ट्रपति के पास तीन विकल्प होते हैं, अत्यंतिक वीटो, विशेषित वीटो, निलंबनकारी वीटो और एक पॉकेट वीटो। ठीक है, चार हो गया ना, यहाँ पे तीन विकल्प होते हैं। अगला है आपका कि धान के खेत किस प्रकार की गैस निकलती है? मीथेन निकलती है, सभी लोग जानते हैं। पशुओं की जुगाली में भी मीथेन गैस निकलती है। दलहनी में मीथेन गैस निकलती है, क्योंकि दलहनी क्षेत्र में जीवाश्म सड़ते गलते रहते हैं और इस प्रक्रिया में मीथेन गैस निकलती है। मीथेन गैस को ही मार्स गैस कहते हैं। जर्मनी की आधिकारिक मुद्रा क्या है? तो जर्मनी की आधिकारिक मुद्रा येन है, सॉरी यूरो है। क्या है? यूरो।
जापान का येन है, नेपाल का रुपया है, भारत का भी रुपया है, तुर्की का लीरा है, तुर्की का लीरा, फिलीपींस का पीसो है। अब यहाँ पे आपको बीस प्रश्न जो है वो रीजनिंग मैथ का बीस तीस देखने को मिलेगा, दोनों मिक्स करके थर्टी क्वेश्चन है। तो चलिए इसे देखते हैं रीजनिंग और मैथ के प्रश्न को। डायरेक्ट हम आंसर करेंगे, एक्सप्लेनेशन आपके सामने होगा, देख लीजिएगा। यदि पंद्रह संख्या का औसतन सात है, प्रथम संख्या आठ सं, प्रथम आठ संख्याओं का औसतन छः से पाँच छः दशमलव पाँच है सॉरी, तो अंतिम आठ संख्याओं का औसत आठ दशमलव पाँच, तब मध्य की संख्या क्या होगी? आंसर आपका बी हो जाएगा पंद्रह, सॉरी पाँच, पंद्रह आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, हम थोड़ा धीरे धीरे बढ़ाएंगे ताकि आप लोग स्क्रीनशॉट इसे ले सके। सतहत्तर नंबर प्रश्न है कि निम्न में वॉट के स्थान पर उचित विकल्प चुनिए। यहाँ पे आपको इस फिगर को देख के बताना है कि इसमें आकृति कैसी आएगी। तो सी इसका करेक्ट आंसर बता रहा है, सी हो जाएगा, आप लोग बना लीजिएगा, सी हो जाएगा। ऐसे कितने आठ हैं जिसके पहले छः और बाद में पाँच हैं, तो ये दो हो जाएंगे, दो होगा, आप देख लीजिएगा। अगला आपका एक इक्वेशन यहाँ पे देना है, इसको आपको समीकरण क्या बोलते हैं उसको, मैथ का ये प्रश्न है, इसे आप बना लीजिएगा। आंसर इसका हो जाएगा ए, नंबर सिस्टम का प्रश्न है। उसके बाद आपका आता है अस्सी में, यदि ए बराबर दो, बी बराबर तीन, सी बराबर चार, डी बराबर पाँच, तो इसको आप नहीं बना सकते हैं, इसका अर्थ क्या होगा? तो इसमें से हो जाएगा सर्वे, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए इक्यासी नंबर है कि यदि ए गुने बी का अर्थ ए बी का भाई, ठीक है, ए माइनस बी का अर्थ कि ए बी की माता, तब इनमें से कौन सा संबंध बताता है कि आर डी का मामा है? तो ये संबंध आपका बी बताएगा। नेक्स्ट है, घड़ी की कीमत तीस परसेंट वृद्धि करने के बाद दस परसेंट की छूट दी जाती है, तब विक्रेता को कितना प्रतिशत लाभ होता है? सत्रह परसेंट का लाभ होगा। एक्सप्लेनेशन आपके सामने है। यदि सी ई जे क्यू का अर्थ एक्स we Q J है, तब ए जी आर ए के लिए क्या कोड होगा? तो आंसर सी हो जाएगा। चौरासी देखिएगा, यदि फोर पी क्यू में फोर पी का होल क्यू में नौ सौ चौरासी जोड़ा जाए तब तेरह क्यू सात प्राप्त होता है। यदि यहाँ पे क्यू नहीं है, सात लिखा, चार पी तीन लिखा हुआ है, ठीक है। यदि तेरह क्यू सात ग्यारह से विभाजित है तो पी प्लस क्यू का मान क्या होगा? तो पी प्लस क्यू का मान आपको बताना है, इसमें आंसर दस हो जाएगा। बीस मिनट में घंटे की सुई कितने डिग्री पर घूमेगी? दस डिग्री पे बनेगी। यदि एक समय तथा उसके दो तिहाई का योग नब्बे है तब बड़ी संख्या क्या होगी? चौवन हो जाएगी। यदि वर्ग की लंबाई एक परसेंट की त्रुटि हो जाए तब वर्ग के क्षेत्रफल में कितने परसेंट की त्रुटि होगी? दो परसेंट की।
अगला प्रश्न आता है कि एक कार चाल कार की चाल छत्तीस किलोमीटर पर आवर है, तब एक बस उससे चालीस मीटर आगे है। यदि कार बीस सेकेंड में बस को साठ मीटर पीछे कर देता है तब बस की चाल क्या होगी? तो बस की चाल अठारह किलोमीटर पर सेकेंड होगी। निम्नलिखित आकृति के स्थान पर बताना है, इसका आंसर आपका सी दिया हुआ है। नब्बे नंबर क्वेश्चन है, इसका आंसर आप लोग देख लीजिएगा बना के। और इधर देखिए, इधर मैथ का ही प्रश्न है। यहाँ पे कह रहा है कि यदि एक पेड़ की छाया की लंबाई रूट थ्री गुना है तब उन्नयन कोण क्या होगा? तो उन्नयन कोण आपको बताना है, आंसर इसका तीस डिग्री हो जाएगा, तीस डिग्री। इनमें से कौन सा पूर्ण वर्ग है? तो एक सौ उनतीस का स्क्वायर सोलह हज़ार छः सौ चौंसठ पूर्ण वर्ग है। इसे बनाइएगा, इसका आंसर माइनस छब्बीस बटा सत्रह आएगा। एक थैले में एक रुपया पचास पैसे हैं, दस पैसे के सिक्के का अनुपात क्रमशः तीन पाँच सात, तो कुल मूल्य एक सौ पचपन रुपया है, तो कुल सिक्कों की संख्या क्या होगी? तीन सौ पचहत्तर हो जाएगी। आपके सामने एक्सप्लेनेशन किया हुआ है। नीचे दिए गए ज्यामितीय आकार आकृति का अवलोकन करें। इसमें से चतुर्भुज ए बी सी का परिमाप तथा त्रिभुज सी डी ई के परिमाप में किसका परिमाप बड़ा है और कितना है? तो आंसर आपका त्रिभुज का हो जाएगा सात बट सात बट्टा छः। एक बाग में कुछ बत्तख कुछ बकरियां हैं, यदि सिरों की संख्या अंठावन, पैरों की संख्या एक सौ चालीस, तो बकरियों की संख्या कितनी है? चार पैर वाले जानवर की संख्या L minus two H by two formula है, इसे करके बना लीजिएगा, आंसर आ जाएगा बारह। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सभी पूर्णांक संख्या प्राकृत संख्या नहीं है होती है, ये कथन आपका सही है। सभी पूर्णांक संख्या प्राकृत संख्या नहीं होती है, ठीक है। यदि n का पावर x plus two बराबर दो सौ चालीस प्लस नाइन एक्स, तब x बराबर क्या होगा? एक बटा दो। एक रोलर से सड़क को समतल किया जाना है। यदि रोलर का व्यास सत्तर सेंटीमीटर, लंबाई एक मीटर, एक हज़ार चक्कर रोलर सड़क को समतल कर देता है तो सड़क का क्षेत्रफल क्या होगा? बाईस सौ वर्ग मीटर। लास्ट प्रश्न है कि दस सेंटीमीटर, पाँच सेंटीमीटर और सात सेंटीमीटर की माप, लंबाई, चौड़ाई एवं ऊंचाई का एक कार्टून से एक आयताकार बॉक्स को बनाया जाना है, तो बॉक्स का क्षेत्रफल कितना होगा? तीन सौ दस वर्ग सेंटीमीटर। दोस्तों ये प्रैक्टिस सेट आपका समाप्त हो गया यहाँ पे, और नेक्स्ट कल आएगा जो कि आपका पंद्रह नंबर होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आज का आपको प्रैक्टिस सेट अच्छा लगा होगा। और Gyan bindu का जो ऑनलाइन ऑफलाइन वाला सेट है, पेड कोर्सेज का जो स्टार्ट हुआ है, मैं फिर से बता दूँ दोनों सेम ही है, ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो दोनों सेम ही है। एक चौबीस से स्टार्ट हुआ था और एक सत्ताईस से स्टार्ट हुआ है, दोनों सेम है। तो उसका सेकेंड जो है आपका कल आ जाएगा, आज नहीं आ पाएगा क्योंकि उसका आंसर अभी तक नहीं दिया गया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।